हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? Welcome to Unacademy, let's crack UPSC CSE Hindi. एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है m laxmikanth भारत के संविधान और राज व्यवस्था की हमारी इस सीरीज में, जिसमें आज हमारा 68 अड़सठवां session है। और क्या चल रहा है ये आपको पता है। इस समय हम बात कर रहे हैं भारत के संविधान के अंतर्गत एक बहुत ही महत्वपूर्ण संवैधानिक आयोग, जिस पर इस देश का लोकतंत्र जो है वो टिका हुआ है, जो हमारे लोकतंत्र का आधार है, निर्वाचन आयोग, election commission of india. Bharat के निर्वाचन आयोग के बारे में मैंने आपको कुछ बातें पिछले session में बताई थी, जस्ट स्टार्ट हुआ था, लेकिन उससे पहले मैंने आपको संविधान के भाग 10 के बारे में बताया था, किस प्रकार से अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में जो उपबंध है संविधान में वो हमने देखे थे। अब हम आगे बढ़ेंगे और भारत में election commission of india, जो भारत का एक संवैधानिक आयोग है, इस पर चर्चा करने वाले हैं। तो आपको पता होगा कि जो भारत में निर्वाचन आयोग है इसके अंदर एक मुख्य निर्वाचन आयुक्त होता है और दो अन्य निर्वाचन आयुक्त होते हैं। ये एक बहुसदस्यीय आयोग है, पहले नहीं हुआ करता था। आजादी के बाद जब संविधान लागू हुआ तो हमारे देश में एक ही निर्वाचन आयोग हुआ करता था, आयुक्त एक हुआ करता था इस आयोग में। लेकिन 1989 में जब वोट डालने की एज कम हो गई, 21 वर्ष से घटा के 18 कर दी गई। ऑफकोर्स इकसठवां संविधान संशोधन आप सभी लोगों को पता है। तो हमारे यहाँ पर निर्वाचन आयोग में भी बहुसदस्यीय संस्था उसको बना दिया गया। दो अन्य निर्वाचन आयुक्त पहली बार 1989 में नियुक्त किए गए, लेकिन उसको फिर खत्म कर दिया गया। फिर 93 से लेकर आज तक भारत में निर्वाचन आयोग एक बहुसदस्यीय संस्था के तौर पर काम कर रहा है। ठीक है, तो उसी को आगे कंटिन्यू करेंगे और जानेंगे निर्वाचन आयोग से जुड़े हुए प्रावधान, उसके कार्य, उसकी शक्तियां, उसकी सीमाएं, उसकी भूमिका। और फिर हम चलेंगे भारत में अगले संवैधानिक आयोग की तरफ, जिसकी तैयारी आप सभी लोग कर रहे हैं, union public service commission UPSC के बारे में हम लोग बात करेंगे, फिर हम यूपीएससी की तरफ चलेंगे। तो सबसे पहले निर्वाचन आयोग कंप्लीट करते हैं। आवाज आ रही है सभी को? एक बार जरा मुझे कंफर्म कर दें कमेंट बॉक्स में, क्या आप सभी लोग मुझे सुन पा रहे हैं?
चलिए, आवाज आ रही है ना? परफेक्ट। तो शुरुआत करते हैं आज के session की। अनअकैडमी के बारे में आपको पता है कि इंडिया का सबसे बड़ा ऑनलाइन लर्निंग platform है अनअकैडमी, और आप में से कोई भी इंडिया के बेस्ट एडुकेटर्स के साथ, टॉप एडुकेटर्स के साथ घर बैठे अपनी कंप्लीट प्रिपरेशन यूपीएससी की कर सकता है। और अभी आपके पास में एक बहुत अच्छा ऑप्शन भी, एक मौका भी है। आपको पता होगा कि इस समय एक ऑफर आया है अनअकैडमी का 20% के डिस्काउंट वाला ऑफर। आप किसी भी अनअकैडमी के Subscription को अगर अभी आप लेते हैं, चाहे आप आइकॉनिक लें, आप नॉर्मल लें, कॉम्बो लें या जीएस का लें, ऑप्शनल का लें, कोई भी Subscription आप लें, एक साल, डेढ़ साल, दो साल, तीन साल का कोई भी, तो आपको 20% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट उन स्टूडेंट्स के लिए जो Subscription लेने वाले थे, लेने वाले हैं। मतलब आपके पास में भी दो तीन दिन का समय, आज 28 तारीख है, 28, 29, 30 तक ये वैलिड है, 30 तारीख के बाद ये ऑफर खत्म हो जाएगा। तो उनके लिए जो लेने वाले हैं, तो आप अपने थोड़े पैसे यहाँ से बचा सकते हैं। और आप मेरा रेफरल कोड अप्लाई करेंगे ना, सी के लाइव, 20% तो आपको मिल ही रहा है, और आप जैसे ही इस रेफरल कोड को अप्लाई करेंगे तो 10% और हो जाएगा आपको। ठीक है, सी के लाइव रेफरल कोड से एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा, सारे नोट्स मिलेंगे, टेस्ट सीरीज, ऑप्शनल, जीएस, सब कुछ यहाँ पर आपको मिलेगा। और जिन बच्चों को किसी भी तरह की कोई क्वेरी है अपने Subscription को लेकर, अपनी प्रिपरेशन जर्नी को लेकर, ठीक है, तो आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं। नंबर आप नोट कर लीजिए, seven eight two five eight six zero two six three. इस नंबर पर आप कॉल करके अपना जितना भी डाउट है, जो भी क्वेश्चन है, इस नंबर पर आप पूछ सकते हैं। और इस रेफरल कोड को यूज करिए, C K L I V E, C K live referral code apply करें। जब आप Subscription लेने जाएं तो आप इस रेफरल कोड को यूज कर सकते हैं। किसी भी अनअकैडमी के Subscription में यूज किया जा सकता है। So get in touch with my Unacademy counsellor with the help of this number. फिर अनअकैडमी की मेंस की टेस्ट सीरीज और आंसर राइटिंग का प्रोग्राम, ऑप्शनल की टेस्ट सीरीज और आंसर राइटिंग का प्रोग्राम भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें भी आपको 20% का डिस्काउंट मिल रहा है अभी, इसमें भी 20% का डिस्काउंट है। सी के लाइव रेफरल कोड को अप्लाई करके आप इसको भी ज्वाइन कर सकते हैं, इसका Subscription भी आप ले सकते हैं। और अगर आप एक साथ पे नहीं कर सकते, किसी तरह की आपको आर्थिक समस्या है, फाइनेंशियल आपको कोई प्रॉब्लम है, तो आप लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं और सारा पैसा 12 किश्तों में ईएमआई में पे कर सकते हैं। अब लोन कैसे मिलेगा, लोन कैसे आप करवा सकते हैं, सब कुछ आप उस नंबर पर कॉल करके पता कर सकते हैं, वहां से आपको सारी जानकारी मिल जाएगी।
इस रेफरल कोड को जरूर बताइएगा, ठीक है। इस रेफरल कोड को अप्लाई करना ना भूलें। अनअकैडमी क्यों, उसके मैंने आपको कई बार बताया, कई सारे कारण हैं, क्योंकि इतनी ज्यादा वाइडेस्ट रेंज आपको एडुकेटर्स की कहीं भी नहीं मिलेगी जितनी यहाँ मिलती है। यहाँ आपको डाउट क्लियरिंग सेशन मिलेंगे, अनलिमिटेड एक्सेस मिलेगा, यहाँ आपको नोट्स मिलेंगे, काफी सारी फैसिलिटी आपको मिल जाएगी। तो election commission of India, ठीक है, भारत का निर्वाचन आयोग हम लोग पढ़ रहे थे और उसमें मैंने आपको कुछ तो बता दिया था। Election commission of India हमारा पिछले session में शुरू तो हो गया था और मैंने आपको ये बताया था कि ये स्थायी है और एक स्वतंत्र निकाय है। इसका कार्यपालिका से, विधायिका से, न्यायपालिका से किसी से भी कोई लेना देना नहीं है। ये देश में स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव संपन्न कराने के उद्देश्य से लाया गया है। अनुच्छेद कहाँ है? 324। कहाँ मिलेगा election commission of India? Article 324, 324। और भाग कौन सा है संविधान का? संविधान का भाग 15, 15, पार्ट 15 में मिलेगा। और किसके इलेक्शन करवाता है? तो मैंने आपको बताया था संसद के, विधानमंडलों के, राष्ट्रपति के, उपराष्ट्रपति के, इन सब के निर्वाचन ये करवाता है। एक अखिल भारतीय संस्था है और राज्य निर्वाचन आयोग से इसका लेना देना नहीं है, मतलब पंचायतों और नगरपालिकाओं के चुनाव ये नहीं कराता, ये मैं आपको बता चुका हूं। ये तो रिवीजन हो रहा है बस थोड़ा सा। संरचना मैंने आपको बताई थी कि इसमें एक मुख्य निर्वाचन आयुक्त हैं और कुछ अन्य आयुक्त होते हैं और वो भारत में राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किए जाते। तीनों मुख्य निर्वाचन आयुक्त और अन्य निर्वाचन आयुक्त, तीनों की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। कार्यकाल 6 साल या 65 वर्ष का होता है। या फिर मैंने आपको ये भी बताया था पहली बार 1989 में ये बहुसदस्यीय हुआ, उसके बाद फिर एकल सदस्यीय हुआ और वर्तमान में 1993 से, ठीक है, ये भारत में फिर से आपको क्या मिलेगा, बहुसदस्यीय मिलेगा। ये सब तो हो चुका है ना। तो अक्टूबर 1993 में दो निर्वाचन आयुक्त को नियुक्त किया गया और तब से लेकर आज तक भारत में election commission of India, Bharat का निर्वाचन आयोग एक बहुसदस्यीय संस्था के तौर पर काम कर रहा है। अगर बात करें तो तीनों बराबर होते हैं। जहां तक मुख्य निर्वाचन आयुक्त के वेतन भत्ते हैं, वैसे ही वेतन भत्ते अन्य निर्वाचन आयुक्त के भी हैं, मतलब कोई अंतर नहीं है। मुख्य निर्वाचन आयुक्त को जो शक्तियां हैं, मुख्य निर्वाचन आयुक्त के जो वेतन भत्ते, सेवा की शर्तें हैं, सारा का सारा अन्य निर्वाचन आयुक्तों को भी प्राप्त होता है। अंतर सिर्फ हटाने का है, जो मैंने आपसे कहा था, ठीक है, हटाने का अंतर है। कार्यकाल तीनों का 6 वर्ष या 65 वर्ष की आयु जो पहले हो तक होता है और वो किसी भी समय अपना त्यागपत्र दे सकते हैं।
अब हम बात कर रहे थे इनकी स्वतंत्रता, यहां से हमें पढ़ना था, यहां तक तो आपको मैंने क्लियर बता दिया। भारत के निर्वाचन आयोग के बारे में इतनी बातें तो हम पिछले session में कर चुके थे। आज इसके आगे पढ़ते हैं और आगे जानने की कोशिश करते हैं निर्वाचन आयोग की स्वतंत्रता। भाई सबसे पहले तो आपको पता है कि भारत में जितनी भी संस्थाएं हैं जो स्वतंत्र हैं, कौन-कौन सी संस्थाएं भारत में स्वतंत्र हैं, तो आपको पता होगा एक तो निर्वाचन आयोग स्वतंत्र है, union public service commission UPSC स्वतंत्र है, सीएजी का काम भी ऐसा ही है, और भारत में न्यायपालिका भी एक प्रकार से स्वतंत्र है। तो संविधान इन संस्थाओं की स्वतंत्रता को बनाए रखने के लिए, मतलब हमारी सरकारें इन पर दबाव नहीं डाल पाए, इनको डरा नहीं पाए, मतलब ये बिना भय और बिना लालच के ईमानदारी से अपना काम कर पाए, इसके लिए कुछ प्रावधान करता है। ऐसे ही प्रावधान निर्वाचन आयोग की स्वतंत्रता और निष्पक्षता को बनाए रखने के लिए भी संविधान में किए गए हैं। क्या-क्या है? नंबर एक, आपको पता होगा कि पदावधि में काम करने की सुरक्षा है। किसको? मुख्य निर्वाचन आयुक्त को। कैसे? क्या मुख्य निर्वाचन आयुक्त को कभी भी हटाया जा सकता है? हाँ, अन्य निर्वाचन आयुक्तों को तो हटाया जा सकता है। राष्ट्रपति को यदि मुख्य निर्वाचन आयुक्त सलाह दे तो उन दोनों को तो हटाया जा सकता है आराम से, लेकिन क्या भारत के चीफ इलेक्शन कमिश्नर को, भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त को हटाया जा सकता है? नहीं, भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त को हटाना बहुत मुश्किल है। पिछले session में भी और पहले भी मैंने आपको कई बार बोला है, जिस प्रक्रिया से भारत में सुप्रीम कोर्ट के जजों को हटाया जाता है, जिस प्रक्रिया से भारत में सीएजी को हटाया जाता है, जिस प्रक्रिया से भारत में हाई कोर्ट के जजों को हटाया जाता है, तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि मुख्य निर्वाचन आयुक्त को सरकार से डरने की कोई जरूरत नहीं, सरकार इन्हें हटा नहीं सकती। सरकार अगर इन्हें हटाना चाहे कि यार भाई मुख्य निर्वाचन आयुक्त तो हमारा साथ ही नहीं दे रहे, मुख्य निर्वाचन आयुक्त तो हमारी बात मान ही नहीं रहे, तो उनको संसद के दोनों सदनों से विशेष बहुमत से प्रस्ताव पारित करवाना पड़ेगा। आया समझ में? तो मुख्य निर्वाचन आयुक्त को हटाना आसान नहीं है, उसको काम करने की सुरक्षा है। मुख्य निर्वाचन आयुक्त को उसके पद से, यहां से आप ध्यान से समझो, उसी रीति से उन्हीं आधारों पर हटाया जा सकता है जिस रीति और आधारों पर उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाया जाता है। अब बताइए कौन सी रीति और कौन से आधार?
दो आधार, साबित कदाचार और असमर्थता। वो दो आधार वहां भी लगेंगे और वही दो आधार यहां भी। आधार को इंग्लिश में बोलते हैं ग्राउंड्स, ग्राउंड्स ऑफ रिमूवल, हटाने के आधार दो होंगे। रीति या पूरी प्रक्रिया, पूरी प्रोसेस वही होगी। दूसरे शब्दों में उनको दुर्व्यवहार या असक्षमता, इसको आप साबित कदाचार कह सकते हो, प्रूव्ड मिसबिहेवियर, और असक्षमता को आप इनकैपेबिलिटी बोल सकते हो, जो है असक्षमता या इनकैपेबिलिटी। तो इसके आधार पर संसद के दोनों सदनों के द्वारा एक प्रस्ताव पारित किया जाएगा विशेष बहुमत से। और विशेष बहुमत कौन सा, कई बार बताया है मैंने आपको, याद हो जाना चाहिए। अगर आपने मेरी क्लासेस पहले भी अटेंड की है तो आपको पता होगा कि मैंने कई बार बहुमत को जोर दे दे के समझाया। क्या होता है ना कि बच्चे सिर्फ बहुत सीधा सिंपल सा याद कर लेते हैं, साधारण बहुमत, विशेष बहुमत, बस इसके आगे तो वो जाते ही नहीं है। विशेष बहुमत की मैंने आपको तीन कैटेगरीज बताई है और जिनको नहीं पता हो उनको बता दूं कि यहाँ विशेष बहुमत की कौन सी कैटेगरी लगेगी। यहाँ विशेष बहुमत का मतलब होगा उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों का दो तिहाई और उस सदन की कुल सदस्य संख्या का आधे से अधिक। ये बहुमत से ही इनको हटाया जा सकता है। ठीक है, कौन हटाएगा? देखो हटाएंगे राष्ट्रपति, ये तो आपको याद रखना पड़ेगा। हटाने का काम राष्ट्रपति के द्वारा किया जाएगा। जब संसद पारित कर देगी ना प्रस्ताव, तो सीधी सी बात है कि हस्ताक्षर कौन करेगा? उस पर हस्ताक्षर करते हैं भारत के राष्ट्रपति। अतः वह राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद पर नहीं होता है। एक मैंने आपको पहले भी बताया ना, प्रसाद पर्यंत याद होगा आपको, प्रसाद पर्यंत आपको कई बार बता चुका हूं। प्रसाद पर्यंत का मतलब होता है जब तक वो चाहे, उनकी कृपा के ऊपर है। ये इनकी कृपा के ऊपर नहीं है, मतलब राष्ट्रपति जब चाहे इन्हें नहीं हटा सकते, इन्हें हटाने का एक विशेष तरीका होता है। ठीक है, तो ये हो गया आपका निर्वाचन आयुक्त की पहली स्वतंत्रता। दूसरा देखो, मुख्य निर्वाचन आयुक्त की सेवा की शर्तों में उसकी नियुक्ति के बाद कोई गैर लाभकारी परिवर्तन नहीं किया जा सकता। इसका मतलब है कि जिन सेवा शर्तों पर नियुक्ति होती है, मतलब जैसे मान लीजिए कि आप कभी चीफ इलेक्शन कमिश्नर बने, बनेंगे ही, अगर आपका यूपीएससी क्लियर हुआ, अगर आप आईएएस बने, तो आपके चीफ इलेक्शन कमिश्नर बनने की संभावनाएं भी होती है आगे जाके बुढ़ापे में। तो आपको पता होगा कि जब आपका नियुक्ति होगी चीफ इलेक्शन कमिश्नर के तौर पर, तो आपकी सेवा शर्तें पहले से तय की जाएगी कि आपको कैसे कैसे काम करना है, आपकी सेवा कैसे आपको देनी है, कितने घंटे का काम रहेगा, कितना आपको काम रहेगा, किन शर्तों पर रहेगा। उन शर्तों में बाद में बदलाव नहीं किया जा सकता कि भाई एक बार नियुक्ति हो गई और फिर पलट गए, ऐसे पलट नहीं सकते।
ठीक है, अन्य निर्वाचन आयुक्त या प्रादेशिक आयुक्त को मुख्य निर्वाचन आयुक्त की सिफारिश पर ही हटाया जा सकता है। अब ये तो मैंने आपको मुख्य निर्वाचन आयुक्त का बता दिया। मुख्य निर्वाचन आयुक्त के अलावा भी दो आयुक्त और हैं, उनको कैसे हटाया जाता है ये भी ध्यान रखो। एक बात ध्यान रखना, तीनों को हटाने का तरीका एक जैसा नहीं है। मुख्य निर्वाचन आयुक्त को हटाने का तरीका अभी मैंने आपको बताया। अन्य निर्वाचन आयुक्त को हटाना हो तो राष्ट्रपति हटा सकते हैं मुख्य निर्वाचन आयुक्त की सलाह पर। ओके, तो उन्हें भी ऐसे हटाया नहीं जा सकता, लेकिन हाँ मुख्य निर्वाचन आयुक्त बस इसमें कि उनको संसद से पारित नहीं कराना पड़ता। अब ये तो मैंने आपको बताया कि हमारे संविधान ने निर्वाचन आयोग को स्वतंत्र बनाने के, निष्पक्ष बनाने की पूरी कोशिश की है। संविधान निर्माताओं ने जितना बन सका था उतना कर दिया, they gave their best, but फिर भी कमियां हैं। क्या आप जानते हैं कि भारत में निर्वाचन आयोग जितना स्वतंत्र और निष्पक्ष हो सकता था, मतलब है तो सही, लेकिन प्रावधान में कुछ कमियां हैं, कुछ दोष है। क्या दोष है? और ये दोष हमें दूर भी करना है। जब भी आपको निर्वाचन आयोग पर कोई क्वेश्चन मिले, क्योंकि वर्तमान में आपने देखा होगा कि पिछले कुछ सालों में, खासकर पहले नहीं होता था, खासकर पिछले कुछ सालों में आपने देखा होगा कि भारत में कई लोगों ने निर्वाचन आयोग पर उंगलियां उठाई है। मैं ये नहीं कह रहा कि वो सही कह रहे हैं, मैं ये नहीं कह रहा कि उनकी बात सही है, लेकिन उंगलियां उठाई इसलिए गई है क्योंकि कुछ कमियां यहां पर रह गई हैं। और निर्वाचन आयोग में अगर हम वो सुधार कर लें तो हमारे इस आयोग की तरफ कोई उंगली बाद में उठा नहीं सकता। आपने देखा होगा कई लोग ये कहते हैं कि निर्वाचन आयोग जो है अब पहले जैसा नहीं रहा। कुछ लोग कहते हैं कि ईवीएम हैक हो जाती है, ये सब सरकार के लिए काम कर रहे हैं। और खास करके खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे वाली बात सुनी होगी आपने। कई बार जो लोग दूसरे कारण से हारते हैं ना, तो वो भी यहाँ पर इस तरह के विलाप करने लगते हैं। लेकिन मुद्दा वो नहीं है, मुद्दा ये है कि election commission of India में कुछ तो कमियां रह गई है, दोष है। और दोष क्या है जिन्हें दूर करना चाहिए। सबसे पहले तो हमारा संविधान इनकी योग्यता नहीं बताता है। आपको मैंने पिछले session में भी कहा था कि संविधान में लिखा है कि निर्वाचन आयोग में नियुक्तियां राष्ट्रपति करते हैं, पर क्या वहां योग्यता लिखी है? देश का इतना बड़ा आयोग, इतना महत्वपूर्ण आयोग, लेकिन सदस्यों की योग्यता के बारे में चुप है।
मतलब किसी को भी बना सकते हो। कहां लिखा, कहां लिखा है कि निर्वाचन आयोग में नियुक्ति के लिए या आयुक्त बनने के लिए, कमिश्नर बनने के लिए योग्यता होनी चाहिए? आमतौर पर बड़े-बड़े नौकरशाहों को इस पद पर बैठाया जाता रहा है। आज भी आपको आईएएस, आईपीएस जैसे बड़े-बड़े अधिकारी वहां पर मिल जाएंगे, लेकिन फिर भी कोई योग्यता फिक्स नहीं है। तो सबसे पहली बात तो यह है कि हमें निर्वाचन आयोग में, ठीक है, क्या करना पड़ेगा, निर्वाचन आयोग में हमको इनकी योग्यता, सबसे पहली बात तो क्या है, हमें इनकी योग्यता को फिक्स करना चाहिए। संविधान में आप निर्धारित कर दो कि कौन बन सकता है, इतनी योग्यता कम से कम चाहिए। दूसरा, निर्वाचन आयोग में इस बात का उल्लेख नहीं किया गया है कि निर्वाचन आयोग के सदस्यों की पदावधि कितनी है। मैंने आपको पिछले session में भी एक बात बोला था और एक बंदे ने कमेंट में मुझसे क्वेश्चन भी पूछा है, मैंने देखा था फीडबैक में पिछले session में, उसने ये बोला है कि सर आपने कहा कि संविधान में नहीं लिखा है कि निर्वाचन आयोग की पदावधि कितनी होगी, राष्ट्रपति तय करेंगे, तो फिर छह साल या पैंसठ साल कहां से आए? तो इसको समझ लो आप, छह साल या पैंसठ साल संविधान में नहीं लिखा है, वही तो मैंने आपसे कहा था। संविधान निर्वाचन आयोग के जो आयुक्त हैं उनकी पदावधि नहीं बताता, वो हमारे राष्ट्रपति के द्वारा तय की जाती, तो और वो फिक्स कर रखी है छह साल या पैंसठ साल। मतलब ऐसा नहीं कि हर निर्वाचन आयुक्त के लिए हम लोग अलग-अलग पदावधि करते हैं, वो फिक्स कर दी गई है छह साल या पैंसठ साल, लेकिन संविधान ने नहीं किया। ये जो छह साल या पैंसठ साल है ना, ये संविधान में नहीं लिखा है। तो आपको अगला पॉइंट समझ में आ गया होगा मेरा। अगला पॉइंट मेरा ये है कि आपको निर्वाचन आयोग में जो पदावधि है कि कितने साल का कार्यकाल होना चाहिए, वो आपको संविधान में लिख देना चाहिए। ये संविधान में नहीं लिखा है। तीसरी चीज, संविधान में सेवानिवृत्ति के बाद निर्वाचन आयुक्त को सरकार के द्वारा अन्य दूसरी नियुक्तियों पर रोक नहीं लगाई। ये बहुत बहुत वीक पॉइंट है। क्यों वीक पॉइंट है? क्योंकि मान लो कल को कोई निर्वाचन आयुक्त है और सरकार उसको लालच दे दे, डील हो जाए, हमारे लिए काम करो यार। अगर वो सरकार के लिए काम करेगा तो उसको क्या मिलेगा? सरकार उसको बोलेगी कि तुम जब यहां से रिटायरमेंट हो, हो जाएगा तो हमारे लिए, तुम्हारे भविष्य के लिए, तुम्हारे फ्यूचर के लिए हमारे पास तुम्हारा एक रिटायरमेंट प्लान है और हम तुम्हें इस पद पर बैठा देंगे, वो पद दे देंगे। अब इंसान को यार टेंशन तो होती ना कि आगे क्या होगा, तो कम से कम निश्चिंत हो जाए कि यार सरकार जो है अच्छा पद दे देगी तो सरकार के लिए थोड़े समय काम कर लिया जाए, क्या दिक्कत है। ये गलत बात है। किसी भी आयोग को आप तब तक पूरी तरह से स्वतंत्र नहीं बना सकते जब तक कि उसमें पूरी तरह से लालच और डर को खत्म नहीं कर देंगे। ये लालच वाली बात है, आपने डर को खत्म कर दिया, आप लालच को भी खत्म करो। इनको आराम से आप देखो, समझ गए आप?
संविधान में कहाँ लिखा है कि रिटायरमेंट के बाद में ये दूसरी जो है किसी नियुक्ति इनकी नहीं हो सकती, और वो होना चाहिए, नहीं होना चाहिए। एक बार कोई व्यक्ति निर्वाचन आयोग में चला जाए तो उसके रिटायरमेंट के बाद उसको कोई दूसरा नियुक्ति, कोई पद नहीं मिले, ये आपको संविधान में लिखना चाहिए। क्योंकि हर इंसान एक जैसा नहीं होता, कुछ ईमानदार होते हैं, सिद्धांतवादी होते हैं, तो वो सिद्धांतों से हटते नहीं। जैसे आपने सुना होगा एक बहुत बढ़िया भारत के इलेक्शन कमिश्नर का नाम, एक निर्वाचन आयुक्त जो हमारे थे, टी एन शेषन साहब। टी एन शेषन साहब के बारे में मैंने आपको पहले भी कई बार बोला कि टी एन शेषन साहब इतने स्ट्रिक्ट निर्वाचन आयुक्त थे, भारत के चीफ इलेक्शन कमिश्नर रहे हैं वो, कि उनसे नेता कांपते थे। वो कभी किसी नेता के डर से, लालच से काम नहीं किए। उन्होंने पूरी ईमानदारी के साथ अपना काम किया। यहां तक कि सरकारों ने उनको डराने की, धमकाने की, बहलाने की, फुसलाने की बहुत कोशिश की, लेकिन उनके दिमाग में ये था कि मैं इस देश में स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव को पूरे भविष्य के लिए स्थापित कर दूंगा। इसीलिए उन्होंने ये कहा कि मैं, आज आपने देखा होगा ना कि आपके पास एक वोटर आईडी होता है <coughs> और हमारे वोटर आईडी में हमारा फोटो भी होता है, है ना। आपने देखा होगा फोटो युक्त वोटर आईडी हमारे पास है, पहले नहीं होता था। ये टी एन शेषन साहब थे जिन्होंने ये बीड़ा अपने उठाया था सर पर, इस बात का जिम्मा उठाया कि मैं भारत में लोगों को फोटो वाला वोटर आईडी दूंगा। और वो थोड़े से क्या है ना कि वो थोड़े दक्षिण भारतीय थे तो हिंदी उनको ठीक से आती नहीं थी, टूटी फूटी हिंदी बोलते थे। तो जब ये डिस्कशन हो रहा था तो सब लोग बोल रहे थे कि भारत की जनसंख्या करोड़ों में है, करोड़ों भारत में वोटर्स है, क्या आप हर एक को वोटर आईडी दोगे फोटो वाला? ये कैसे पॉसिबल है, कौन बनाएगा? उसने बोला कि मैं बनाएगा। उन्होंने यही लाइन बोली थी कि मैं बनाएगा, क्योंकि इसके बिना भारत में निष्पक्ष चुनाव या क्योंकि बहुत सारी धांधली होती थी, फर्जी वोट डाल के चले जाते थे लोग। अब नाम लिखा हुआ है तो जरूरी थोड़ी कि वही व्यक्ति आया हो जिसका नाम लिखा हुआ है। तो उन्होंने क्लियरली ये बात बोली कि मैं हर व्यक्ति का फोटो वाला वोटर आईडी बनाऊंगा और जब तक नहीं होगा, जब तक कोई इलेक्शन नहीं होगा इस देश में। उन्होंने अपने दृढ़ निश्चय के द्वारा ऐसा किया भी। तो हर एक इलेक्शन कमिश्नर ऐसा हो ऐसा जरूरी नहीं है, कुछ लोग बिक भी सकते हैं, कुछ लोग लालच में भी आ सकते हैं, थोड़े से डगमगा भी सकते हैं, इंसान है ना भाई वो भी। तो उसके बाद आपको पता है कि सेवानिवृत्ति के बाद निर्वाचन आयुक्त की दूसरी नियुक्तियों पर रोक की व्यवस्था होनी चाहिए, संविधान में होनी चाहिए। आगे समझ में?
ये मैंने आपको बताया। और एक जो मुझे लगता है कि जो कमी है वो कमी क्या है? कमी जहां तक इसमें तो आपको नहीं मिलेगा, लेकिन एक कमी नियुक्ति में भी है। क्या आपको इलेक्शन कमिश्नर की या निर्वाचन आयोग की नियुक्ति प्रक्रिया में कोई कमी नहीं दिखाई देती? मैं अपनी तरफ से आपको एक पॉइंट बताता हूं, सोच के देखो क्या लिखा हुआ है। संविधान में लिखा है कि निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति करते, चाहे मुख्य निर्वाचन आयुक्त हो, अन्य निर्वाचन आयुक्त। और राष्ट्रपति किसकी सलाह पर काम करते हैं यह भी आपको पता है। राष्ट्रपति जी तो प्रधानमंत्री और मंत्री परिषद की सलाह पर ना काम करेंगे, सही है कि नहीं? तो इसमें एक कमी यह है कि निर्वाचन आयोग में जो नियुक्ति है वो नियुक्ति राष्ट्रपति कर रहे हैं तो सरकार की सलाह पर, तो यहां पर कोई सरकार अपना बंदा बैठा दे, बिल्कुल हो सकता है। क्या ये पॉसिबल है कि नहीं है? अपना व्यक्ति भी तो बन सकता है कि नहीं बनता, बन सकता है। आपको क्या करना चाहिए इसके लिए मैं आपको सुझाव बताता हूं क्या होना चाहिए, बेस्ट क्या पॉसिबल है। हमारे यहाँ कुछ आयोग ऐसे हैं जहां पर नियुक्ति में सरकार को पूरी समिति की एक सलाह पर काम करते हैं राष्ट्रपति, उसमें विपक्ष के नेता भी होते हैं। जैसे सीवीसी का आपने सुना होगा, सीवीसी की नियुक्ति में विपक्ष का नेता होता है। सूचना आयोग में भी आप देखोगे विपक्ष का नेता होता है। भारत में सीबीआई डायरेक्टर में भी आपको विपक्ष का नेता मिल जाएगा। मानव अधिकार आयोग, नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन में भी आपको विपक्ष का नेता मिल जाएगा। मुझे एक बात समझ में नहीं आती कि जब आपके यहां पर मानव अधिकार आयोग जैसे आयोग में विपक्ष के लोगों को शामिल किया गया है, आपने समिति बनाई है, जब आपने सीवीसी के लिए बनाई है, सीबीआई के लिए बनाई, तो इसके लिए क्यों नहीं बनाई? क्या आपको लगता है कि निर्वाचन आयोग का काम कम महत्वपूर्ण है? क्या निर्वाचन आयोग का काम उतना महत्वपूर्ण नहीं है या इसको उतनी स्वतंत्रता की जरूरत नहीं है? सोचिए आप। नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन तो मैंने आपको बताया था कि वो तो एक सांविधिक आयोग है, वो तो संवैधानिक भी नहीं है, 1993 के एक्ट से बना हुआ है। सीवीसी भी संवैधानिक नहीं है। तो आप जब उनके लिए एक समिति की सिफारिश कर सकते हो तो क्या आप निर्वाचन आयोग के लिए नहीं कर सकते? आप संविधान में एक संशोधन करिए और उस संशोधन के द्वारा निर्वाचन आयोग की नियुक्ति समिति की सलाह पर करवाइए, उसमें विपक्ष के नेताओं को भी स्थान दीजिए। जब तक देखो आप पक्ष और विपक्ष मिलके नहीं करेंगे ना, तब तक एक निष्पक्ष व्यक्ति की नियुक्ति में हमेशा क्वेश्चन उठेगा। मैंने वही कहा था आपसे, क्वेश्चन तो उठेगा। आप इन, और ये आज से नहीं हो रहा है, तो आजादी की बात से ही बता रहा हूं मैं आपको, ऐसा नहीं कि ये कोई अभी अभी हो रहा है, ये तो संविधान लागू होने के बाद से आज तक यही हो रहा है कि इसमें सरकार अपने पसंद के व्यक्ति को नियुक्ति कर रही, करती आ रही है।
समझो इस बात को, समझ में आ रहा है? मेरी बात आपके दिमाग में आ तो रही होगी, है ना, कि हम इसको ठीक कर सकते हैं, तो इसको ठीक करना चाहिए। इसकी, इनकी नियुक्ति में एक समिति की सिफारिश अनिवार्य होना चाहिए और उसमें हमें, उसमें हमें विपक्ष के लोगों को भी शामिल करना चाहिए, थोड़ा सा दायरा बढ़ाया जाए। चलिए यहां तक आपको आ गया होगा। अब इसके कार्य शक्ति क्या है? Election commission of India के पास में क्या-क्या शक्तियां हैं और क्या-क्या कार्य करते क्या है। देखो, संसद, राज्य के विधानमंडल, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के पदों के निर्वाचन के संदर्भ में चुनाव आयोग की जो शक्तियां हैं ना, उनको हम तीन श्रेणियों में बांट सकते हैं। Total, total election commission of India की जो शक्तियां हैं, जो पावर्स है, जो फंक्शंस हैं, उन्हें आप तीन श्रेणी में बांट सकते हैं। पहला है इसके प्रशासनिक कार्य, मतलब इसके कुछ काम ऐसे हैं जो प्रशासनिक जो है प्रकृति के हैं, कुछ सलाहकारी प्रकृति के हैं और कुछ अर्ध न्यायिक प्रकृति के हैं। कुछ भी नहीं है, आप सबको एक साथ पढ़ते हो, मैं आपको थोड़ा सा बांट के पढ़ा दूंगा। प्रशासनिक प्रकृति मतलब जो चुनाव करवाना, वोटर लिस्ट तैयार करवाना, जो आप देखते हो ना मेन काम, election commission of India का मेन काम है चुनाव करवाना, वोटों की गिनती करवाना, ठीक है, आपको वोटर आईडी देना, ये सारे काम जो है प्रशासनिक में आते हैं। मतदाताओं को पहचान पत्र के अलावा ये जो चुनाव चिन्ह है, पार्टियों को, प्रत्याशियों को चुनाव चिन्ह देना। इसके बाद सलाहकारी में राष्ट्रपति और राज्यपाल को सलाह देना, अयोग्यताओं के मामलों पर किसी भी सदस्य की योग्यता अयोग्यता का क्वेश्चन उठे सलाह देने का। और अर्ध न्यायिक काम जो आते हैं वो चुनाव से जुड़े हुए फैसलों को लेकर। अब देखो कहां पर कैसे काम करता है, शक्ति देखो। सबसे पहले परिसीमन आयोग जो होता है, एक परिसीमन आयोग आपने सुना होगा, डिलिमिटेशन कमीशन होता है, उसके आधार पर समस्त भारत के निर्वाचन क्षेत्रों के भूभाग का निर्धारण करना, समय समय पर निर्वाचक नामावली तैयार करना। ये जो आपकी वोटर लिस्ट है ना, आपको तो पता ही है कि हमेशा अपडेट होती रहती है। भारत में हर दिन न जाने कितने युवा, लाखों युवा 18 साल की दहलीज को पार करते हैं। तो आपने देखा होगा कि पूरे देश में कितने सारे लोग एक ही दिन में अपना 18वां जन्मदिन मनाते होंगे, 19 साल के जो है एंटर करते होंगे, 18 साल पूरे करते हैं, तो वो योग्य हो जाते हैं मतदान करने के लिए। तो ऐसे लोगों को क्या करना, पंजीकृत करना, इनको वोटर आईडी देना, ठीक है, नामावली तैयार करना, वोटर लिस्ट तैयार करना, फिर निर्वाचन की तिथि और समय सारणी निर्धारित करना। कौन निर्धारित करता है कि किस तारीख को चुनाव होंगे? कोई भी चुनाव, विधानसभा का चुनाव हो, राज्यसभा का चुनाव हो, राष्ट्रपति का हो, लोकसभा का हो, कब कब चुनाव, कितने चरण में, आपने देखा होगा ना कि अलग-अलग चरणों में होते हैं चुनाव।
अगर एक साथ पॉसिबल है तो एक साथ, नहीं तो अलग अलग विभिन्न चरणों में चुनाव होते हैं, तो उनकी तारीख तय करना, समय सारणी निर्धारित करना और नामांकन पत्रों का परीक्षण करना। जो लोग चुनाव में खड़े होते हैं ना, चुनाव में खड़े होना चाहते हैं, देखो इत्तेफाक से हमारे यहाँ पर नगर पालिका का, नगर निगम का इलेक्शन है, और नगर निगम का इलेक्शन है तो आपको पता ही है कि पूरे शहर में प्रत्याशी अपना अपना प्रचार कर रहे हैं। तो इस समय आपको अगर कोई आवाज आ रही होगी तो ये आवाज भी इसी से जुड़ी है, ठीक है। कोई मेयर के जो महापौर के प्रत्याशी हैं या जो पार्षद के प्रत्याशी हैं, वो लोग इस समय अपना अपना प्रचार जोर शोर से कर रहे हैं। तो ये नामांकन पत्र जो होता है ना, चुनाव में नामांकन पत्र दाखिल करते हैं जो प्रत्याशी, उनका परीक्षण करने का काम करना। फिर राजनैतिक दलों को मान्यता प्रदान करना अगला काम। जो राजनीतिक दल है ना भारत में, कोई भी राजनीतिक दल है, उनको क्या करना, उनको मान्यता देना। और निर्वाचन चिन्ह, आपने सुना होगा हर एक पार्टी का अपना एक चिन्ह होता है, किसी का कमल का फूल होता है, किसी का हाथ का पंजा होता है, किसी का साइकिल होता है, किसी का हाथी है। आपने देखा होगा अलग अलग पार्टी के अलग अलग चुनाव चिन्ह है भारत में। तो इनको मान्यता प्रदान करके अगर आप भी कोई पार्टी बनाए तो आपको पार्टी अगर आप बनाएंगे तो आपकी पार्टी को मान्यता देगा, आपकी पार्टी को एक चुनाव चिन्ह देगा, ठीक है, एक निर्वाचन चिन्ह आपकी पार्टी को वो देगा। फिर राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करने और चुनाव चिन्ह देने के मामले में यदि कोई विवाद हो जाए, यह अर्धन्यायिक काम है एक प्रकार का। जैसे मान लीजिए कि आपकी पार्टी का कोई चुनाव चिन्ह है और वही चुनाव चिन्ह दूसरी पार्टी ने भी ले लिया, अब आपको लग रहा है कि इससे कंफ्यूजन हो सकता है, तो फिर ऐसे विवाद में चुनाव चिन्ह जो है किसका होगा, ओरिजिनल किसका है, ये सब जो है चुनाव आयोग तय करता है। मतलब वहां वो न्यायालय की तरह काम करता है, ठीक है। फिर निर्वाचन व्यवस्था से संबंधित विवाद की जांच के लिए अधिकारियों की नियुक्ति करता है। यदि निर्वाचन व्यवस्था से कोई विवाद हो गया जुड़ा हुआ तो उसके लिए अधिकारी की नियुक्ति करने का काम। निर्वाचन के समय दलों और उम्मीदवारों के लिए आचार संहिता निर्मित करता है। आपने सुना होगा ना एक आदर्श आचार संहिता, कोड ऑफ कंडक्ट जो होता है, आदर्श आचार संहिता, मतलब चुनाव के समय हर प्रत्याशी से, हर पार्टी से यह उम्मीद की जाती है कि वो चुनाव को स्वतंत्र और निष्पक्ष बनाने के लिए जो नियम बनाए गए हैं उन नियमों का पालन करेंगे। मतलब गलत तरीके से किसी मतदाता को बहलाएंगे नहीं, फुसलाएंगे नहीं, या कोई ऐसी घोषणा नहीं करेंगे जो सांप्रदायिक हो, जो मतदाताओं को संप्रदाय विशेष या किसी धर्म विशेष के लिए वोट डालने के लिए कहती हो। तो जो आचार संहिता होती है, आचार संहिता का पालन करवाने का काम, यह आचार संहिता बनाता है, उसको पालन करवाने का काम भी करता है।
निर्वाचन के समय राजनीतिक दलों की नीतियों के प्रचार के लिए रेडियो और टीवी कार्यक्रम जो होते हैं ना, उनकी सूची निर्मित करना। अब प्रचार तो होगा, कोई रेडियो पर प्रचार, आजकल रेडियो पर प्रचार नहीं होता, आजकल आपने देखा होगा मेन टीवी से प्रचार होता है, सोशल मीडिया से प्रचार होता है और न्यूज़पेपर वगैरह में लोग प्रचार करते हैं। फिर संसद सदस्यों की अयोग्यता से संबंधित मामले पर राष्ट्रपति को, यह उसका सलाहकारी काम है। जैसे मान लीजिए किसी संसद सदस्य की योग्यता अयोग्यता का प्रश्न उठाए, लोकसभा का हो चाहे राज्यसभा का, दल बदल को छोड़कर, समझ गए, दल बदल के मामले में स्पीकर और सभापति निर्णय लेता है। अगर दल बदल को छोड़कर किसी संसद सदस्य की योग्यता अयोग्यता पर प्रश्न उठा है तो चुनाव आयोग से सलाह लेना कंपलसरी है राष्ट्रपति के लिए। ठीक है, राष्ट्रपति जी चुनाव आयोग से सलाह लेते हैं उस मामले में, और अगर वो विधानसभा का मामला है तो राज्यपाल के द्वारा सलाह ली जाएगी। चुनाव आयोग राज्यपाल को ऐसे मामलों में सलाह देता है। फिर विधान परिषद के सदस्यों की अयोग्यता से संबंधित मामले में राज्यपाल को परामर्श देना। अब इसके अलावा मतदान केंद्र लूटना, जैसे आपने देखा बूथ कैप्चरिंग, आजकल तो नहीं होता लेकिन होता है बहुत जगह अभी भी, दूर दराज के इलाकों में खासकर। तो आपने वो मूवीज देखी होगी बॉलीवुड की जिसमें कि कुछ असामाजिक तत्व के गुंडे बदमाश टाइप के लोग आते हैं और वो पूरे के पूरे बूथ को कैप्चर कर लेते हैं, वोट डालने वालों को वहां से भगा दिया जाता है, है ना, वहां पर सारे वोट खुद ही डाल देते हैं। तो ये पहले बहुत होता था, मतदान केंद्र को लूट लिया जाता था, है ना। अगर किसी को लग रहा है कि वो हार रहा है और वो बाहुबली प्रत्याशी है तो वो पूरे के पूरे बूथ को ही जो है लूटवा लेता था। इसके अलावा हिंसा और अन्य अनियमितताओं के आधार पर निर्वाचन को रद्द करने का काम, तो अगर कहीं पर यदि कहीं बूथ कैप्चरिंग हो जाए, कहीं पर हिंसा हो रही है, अन्य कोई अनियमितता है चुनाव में, तो ये क्या करता है, ये उस सब जगह के निर्वाचन को, इलेक्शन को ही रद्द कर सकता है कि कोई इलेक्शन यहां से कुछ हुआ ही नहीं, कोई परिणाम नहीं, उसके बाद फिर से वहां पर इलेक्शन करवाया जाएगा। ठीक है, निर्वाचन कराने के लिए कर्मचारियों की आवश्यकता के बारे में राष्ट्रपति या राज्यपाल को आग्रह करना। तो अगर मान लीजिए कि इलेक्शन, क्योंकि आपको पता होगी एक बात तो कि election commission of India जो है, ठीक है, election commission of India आपको पता है कि इसकी अपनी कोई मशीनरी नहीं है। Election commission of India का ना तो कोई कर्मचारी है, इनके पास कुछ भी नहीं होता है। ये तो भारत सरकार के और राज्य सरकार के कर्मचारियों से अपना काम करवाते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि जो पुलिस है, आपके यहाँ राज्य में जो पुलिस है, उन्हीं की ड्यूटी लगती है इलेक्शन के समय में। अगर आपके घर में कोई पुलिस में होगा तो आपने देखा होगा कि चुनाव ड्यूटी में उनको जाना होता है। या अगर आपके घर से कोई सरकारी कर्मचारी है, चाहे वो स्कूल में पढ़ाता हो या कोई किसी दूसरे दफ्तर में हो, तो सबकी चुनाव में ड्यूटी लगती है। तो Election Commission of India विभिन्न सरकारी कर्मचारियों के द्वारा अपना काम करता है और ये दोष में भी लिख सकते हो। इसकी कोई स्थायी मशीनरी नहीं होती, राज्य सरकार के, केंद्र सरकार के कर्मचारियों से ही अपना काम करवाता है। इसके लिए वो राज्यपाल और राष्ट्रपति से आग्रह करता है। फिर समस्त भारत में स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव कराने के लिए चुनावी तंत्र का पर्यवेक्षण करना भी इसका काम है। राष्ट्रपति को सलाह देना कि राष्ट्रपति शासन वाले राज्य में एक वर्ष समाप्त होने के बाद निर्वाचन कराए जाए या नहीं, इसका संबंध देखो किससे है। आप सभी लोगों ने अनुच्छेद 356 तो पढ़ा होगा। ये वहां मैं आपको थोड़ा सा दूसरे भाग की तरफ लेके चलता हूं। याद करो भारत के संविधान का भाग 18 क्या है। संविधान के भाग 18 में, संविधान का भाग 18 एक बहुत बढ़िया टॉपिक है, इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है, आपातकाल, इमरजेंसी। कितने तरह के आपातकाल? तीन तरह के आपातकाल। पहला तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन, तीन सौ साठ। वित्तीय आपातकाल 360 में, राज्य में राष्ट्रपति शासन 356 में और राष्ट्रीय आपातकाल तीन सौ बावन में। तो आपको ये चीज तो पता होगी, यदि किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लगा दिया जाए, तीन सौ छप्पन लगा दिया जाए, ये बात हालांकि मैं आपातकाल के समय डिस्कस कर चुका हूं, पर यहां पर फिर से उसको एक बार रिपीट करते हैं। यदि किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लगा दिया जाता है तो क्या होता है? राष्ट्रपति शासन लगाने के बाद आपको पता है कि सबसे पहले तो दो महीने में संसद के द्वारा पास कराना पड़ेगा। यदि संसद दो महीने में पास नहीं करती तो राष्ट्रपति शासन खत्म हो जाएगा। अगर संसद पारित कर दे तो आप उसे छह महीना तक बढ़ा सकते हो। छह महीने के बाद संसद से फिर पारित कराना पड़ेगा और फिर छह महीने चलेगा। इसको आप एक साल तक चला सकते हो। ये अभी आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि महाराष्ट्र में जो हो रहा है, महाराष्ट्र में जो कुछ भी इस समय उथल पुथल मची हुई है ना, इस पर बहुत गौर रखिएगा। कल सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला आया है और आपने सुना होगा कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। सुप्रीम कोर्ट ने डिप्टी स्पीकर की भूमिका पर भी प्रश्न चिन्ह खड़े किए हैं और उन्होंने ये कहा है कि आप अपने मामले में जज कैसे हो सकते हैं।
आपको हटाने के लिए अगर विधायक प्रस्ताव ला रहे हैं तो आप उसे खारिज नहीं कर सकते। भाई एक चीज होती है दुनिया में, प्राकृतिक न्याय का सिद्धांत। प्राकृतिक न्याय का सिद्धांत ये कहता है कि यदि आपके खिलाफ कोई मामला है तो आप अपने मामले में जज नहीं हो सकते। इसीलिए आपने देखा होगा कि स्पीकर को हटाने का प्रस्ताव लाया जाता है तो स्पीकर वहां पर पीठासीन अधिकारी नहीं होता, वो नीचे बैठेगा। फिर अपने अपने मामले में जज कैसे होते हो? आपको हटाने का प्रस्ताव, जैसे अगर मान लो कि भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाना हो और राष्ट्रपति से परमिशन लेनी पड़े कि क्या हम महाभियोग ले आए आपके खिलाफ कि नहीं लाए, तो कौन है जो हाँ करेगा? भारत के राष्ट्रपति को हटाने के महाभियोग के प्रस्ताव पर राष्ट्रपति से परमिशन नहीं लेनी पड़ती, चौदह दिन पहले सिर्फ सूचना देनी पड़ती है कि हम आपको हटाने के प्रस्ताव को लाने वाले हैं। वैसे ही अब डिप्टी स्पीकर को हटाने का प्रस्ताव लाया गया तो डिप्टी स्पीकर साहब खारिज कर रहे हैं। आप, आपको ये पावर किसने दिया? ये तो पॉसिबल ही नहीं है। मेरी बात समझ गए आप? अपने मामले में जज नहीं हो सकता कोई भी, ये बात आपको याद रखनी पड़ेगी। यही प्राकृतिक न्याय का सिद्धांत है। तो अब यहां क्या हो रहा है समझो, यहां अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में अभी महाराष्ट्र में जो चल रहा है वहां भी कई लोग ये कह रहे हैं कि शायद अगर सब कुछ गड़बड़ हो गया तो तीन सौ छप्पन लगा दिया जाएगा, मे भी पॉसिबल हो सकता है, कौन जाने क्या हो। तो तीन सौ छप्पन को लगातार ध्यान से पढ़ते रहिएगा क्योंकि आपके कभी भी काम आ सकता है। तो राष्ट्रपति शासन अगर किसी राज्य में लगाया जाता है तो वो एक साल तक चलेगा और एक साल के बाद में वो आगे तभी बढ़ता है जब चुनाव आयोग ये प्रमाणित कर दे कि यह चुनाव नहीं हो सकता। सबसे पहले तो आपको ये ध्यान रखना है कि संसद द्वारा छह छह महीने में पारित करा के आप तीन सौ छप्पन को एक वर्ष तक चला सकते हो और एक वर्ष से आगे बढ़ाना हो, क्योंकि अधिकतम ये तीन साल तक चल सकता है, एक साल से आगे बढ़ाने की आप सबको पता होगा, मैंने बताया था कि दो कंडीशन है। मैं इतनी उम्मीद तो आपसे करता हूं कि मैंने आपको जो पूरा डिटेल में एक एक बात समझाई है, कम से कम उतना आप पढ़ लें। अगर आपने उतना ही पढ़ लिया ना तो आपको ज्यादा फिर परेशान पॉलिटी में नहीं होना पड़ेगा। मैंने आपको दो कंडीशन बताई थी। कौन सी दो कंडीशन? पहली ये लिखी हुई है, निर्वाचन आयोग भारत का ये प्रमाणित कर दे कि इस राज्य में चुनाव नहीं हो सकते। और दूसरी कंडीशन है कि पूरे भारत में तीन सौ बावन लगा हो, तीन सौ बावन के तहत राष्ट्रीय आपातकाल चल रहा हो। तो दो कंडीशन में, और ये आपको बार-बार काम आएगी, दो कंडीशन में किसी भी राज्य में आप एक साल से ज्यादा तीन सौ छप्पन को इन दो कंडीशन में ही लगा सकते हैं। और वैसे भी आपको पता होगा कि तीन साल से ज्यादा तो लगा ही नहीं सकते किसी भी कंडीशन में।
किसी भी कंडीशन में, चाहे निर्वाचन आयोग कह रहा है कि इलेक्शन नहीं हो सकते, तो भी किसी भी कंडीशन में तीन साल से ज्यादा नहीं, इससे ज्यादा के लिए संविधान में संशोधन करना पड़ेगा। तो यहां आप देखोगे कि राष्ट्रपति को इस मामले में भी सलाह देता है कि एक साल की समाप्ति के बाद वहां इलेक्शन करवाए जाएं कि नहीं करवाए जाएं, और ये पहले मैं आपको बता चुका हूं। फिर निर्वाचन के मद्देनजर राजनीतिक दलों को पंजीकृत करना, निर्वाचन में प्रदर्शनों के आधार पर राष्ट्रीय राज्य स्तरीय जो प्रदर्शन है ना, मतलब परफॉर्मेंस, आपको पता होगा कि भारत में इस समय आठ नेशनल पार्टी है। कितनी है? आठ। और लेटेस्ट आपको पता है मेघालय की एनपीपी। टोटल आठ राष्ट्रीय स्तर की पार्टियां हैं और बहुत सारी राज्य स्तर पार्टियां हैं। तो कौन सी पार्टी राष्ट्रीय स्तर का दर्जा ले सकती है, नहीं ले सकती है, कौन सी राज्य स्तर का, ये कौन तय करता है? Election commission of India ही है, भारत का निर्वाचन आयोग है, जो किसी पार्टी को नेशनल पार्टी या स्टेट लेवल की पार्टी का टैग देता है। हालांकि इसके लिए जो टर्म्स एंड कंडीशंस है वो मैं आपको बताऊंगा। अब यहां पर एक क्वेश्चन है कि चुनाव की अधिसूचना जारी कौन करता है? चुनाव की अधिसूचना राष्ट्रपति जारी करते हैं। बस आपको इतना ध्यान रखना है कि वो सलाह पर करते हैं। चुनाव आयोग अधिसूचना जारी करने का अधिकार नहीं रखता। चुनाव आयोग तो पूरा प्लान बना लेगा, कौन कौन सी तारीख को कहां कहां पर कितने चरण में चुनाव करवाएंगे, लेकिन वो राष्ट्रपति के ऊपर है कि वो अधिसूचना जारी करे, आयोग को अधिकार नहीं है। समझ में आया? तो कौन सी पार्टी, जैसे आपको पता होगा कि बाद में हम बात करेंगे कि इनके लिए शर्तें क्या है, कई सारे बच्चों को तो पता होंगी, आप में से बहुत सारे जानते होंगे ना कि किस पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिल सकता है और किसको नहीं मिल सकता, किसको राज्य स्तरीय पार्टी का दर्जा मिल सकता और नहीं मिल सकता। अब आगे चलते हैं, निर्वाचन आयोग की सहायता कौन करता है? उप निर्वाचन आयुक्त। वो सिविल सेवा से लिए जाते हैं और आयोग द्वारा उन्हें कार्यकाल व्यवस्था के आधार पर लिया जाता है। ठीक है, इनकी सहायता के लिए आपको उप निर्वाचन आयुक्त भी मिल जाएंगे। उन्हें आयोग के सचिवालय में कार्यरत सचिवों, संयुक्त सचिवों, उप सचिवों और अवर सचिवों द्वारा सहायता, तो पूरा एक सेक्रेटरिएट होता है इनका भी अपने आप। कई सारे सेक्रेटरी होते हैं। जैसे भारत में जो election commission of India है, इसका एक मुख्य जो है सचिव होगा और उस सचिव की सहायता के लिए कई सारे सचिव होंगे। नीचे आपको कई सारे under secretary, joint secretary, deputy secretary बहुत सारे मिलेंगे। राज्य स्तर पर राष्ट्रीय निर्वाचन आयोग की सहायता करता है मुख्य निर्वाचन अधिकारी, ये ध्यान रखना। अब मैंने आपको एक बात बताई थी, election commission of India Bharat में सभी चुनाव कराता है, विधानसभा, लोकसभा के, राज्यसभा के, सबके। तो विधानसभा में राज्य के निर्वाचन में उसकी सहायता कौन करता है? तो हर एक राज्य में होता है एक सीईओ। मेरी बात जरा ध्यान से सुनो, सीईओ, यहां सीईओ का मतलब चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर नहीं है, हर राज्य में होता है एक सीईओ, चीफ इलेक्शन ऑफिसर, मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी। कल मैंने आपसे कहा था कि भारत के निर्वाचन आयोग का राज्य के निर्वाचन आयोग से कोई लेना देना नहीं है दूर दूर तक, है ना। तो राज्य में उसकी सहायता कौन करता है? हर राज्य में एक मुख्य निर्वाचन अधिकारी होता है जो election commission of india के अंडर में काम करता है और उसका काम होता है कि भारत के निर्वाचन आयोग के नेतृत्व में उस राज्य में स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव संपन्न करवाए। ठीक है, तो यहां पर मुख्य निर्वाचन अधिकारी मिलेगा। इसकी नियुक्ति मुख्य निर्वाचन आयुक्त राज्य सरकार की सलाह पर करते हैं। तो इनकी नियुक्ति भी सरकार की सलाह पर करते हैं, लेकिन करते हैं chief election commissioner of India, मुख्य निर्वाचन आयुक्त। इसके बाद में आपको खुश होने का मौका मिलेगा एक बहुत बढ़िया, कि हमारे यहाँ जो डीएम होता है ना, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर, आप में से लगभग लगभग सभी का सपना, जहां तक मुझे पता है कि बच्चे आईएएस ही बनना चाहते हैं। कुछ बिरले प्रजाति के लोग होते हैं जिन्हें दूसरी सेवाओं में ज्यादा इंटरेस्ट होता है कि नहीं हमें तो आईपीएस बनना है या हमें आईआरएस बनना है या आईएफएस में जाना है। बाकी, बाकी एक जो एक बहुत बड़ी तादाद है वो प्रशासनिक सेवा की तरह ही तरफ ही आकर्षित होती। तो ये जो डीएम होते हैं ना, ये जिला निर्वाचन अधिकारी भी होता है, आपको पता होना चाहिए, डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर। जैसे ही उस जिले में चुनाव आएगा, कोई सा भी चुनाव आएगा, चाहे राज्यसभा का, लोकसभा का, विधानसभा का, कोई सा भी चुनाव होगा ना, तो डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर जो होते हैं वो एक्टिव हो जाते हैं। डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर क्या करते हैं, उस पूरे राज्य में निर्वाचन, उस पूरे राज्य में, उस जिले में जिसमें उनकी पोस्टिंग है, तो अपने पूरे जिले में निर्वाचन कराने की व्यवस्था उनकी है। जो काम पूरे भारत में election commission of india कर रहा है, जो काम राज्य में मुख्य निर्वाचन अधिकारी कर रहा है, वही काम आपको जिले में करना पड़ेगा। मेरी बात समझ में आई? जिले में आप ही होंगे, मतलब आपके यहां से अगर भारत के प्रधानमंत्री भी लड़ रहे हैं आपके जिले से, तो वो आपके पास आके अपना नामांकन करवाएंगे, क्योंकि आप मुख्य निर्वाचन अधिकारी हैं वहां के जिले के। ठीक है, तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा पद हो जाता है। इसीलिए तो डीएम को इतना ज्यादा महत्वपूर्ण मानते हैं, क्योंकि कई सारी पावर होती हैं। वो सिर्फ रेवेन्यू से जुड़ा हुआ मामला नहीं है, उसके अलावा कई सारी शक्तियां, ऐसे इलेक्शन, या आपको पता है जिला आपदा अधिकारी भी होता है, जिले का मुख्य आपदा अधिकारी, डिस्ट्रिक्ट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी, वो डीएम के अंडर में होती है। डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन वो ऑफिसर वही होता है।
है ना। वो खुद डीएम तय करता है कि जिले में कहाँ कहाँ पोलिंग बूथ लगाए जाएंगे, कहाँ कहाँ पर निर्वाचन होंगे, कौन कौन किस बूथ को संभालेगा, वही नियुक्त करते हैं पोलिंग बूथ के जो ऑफिसर्स हैं, ठीक है, उनकी नियुक्ति करते हैं, सब काम उनके ही हैं। तो उसके नीचे जिला स्तर पर जो कलेक्टर हैं वो जिला निर्वाचन अधिकारी होते हैं, डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर होते हैं। ये वो चीज है जो आपको मोटिवेट करती है यार। सोचो आप कि भारत में देश, देश के बाद राज्य और राज्य के बाद जिला आता है, तो आप भी कोई छोटे मोटे व्यक्ति नहीं होते, आप अपने आप में जिले के राजा हो, आप ही उस जिले में इलेक्शन करवा रहे हो। सोचिए कि छोटी मोटी बात नहीं होगी। सांसद का चुनाव, विधायक का चुनाव, वहां के पार्षदों का, पंचायतों का, नगर पालिका, सबका चुनाव करवाना है आपको। और ऐसे समय में तो इनके पास पावर और ज्यादा बढ़ जाती है। जानते हैं जब, जब कोई राज्य में इलेक्शन होता है ना, तो उस समय वो राज्य सरकार की शक्तियां बहुत कम हो जाती हैं। उसके बाद में आप सीधे election commission of India से जुड़ जाते हो और उसकी बातें, उसकी सलाह पर काम करते हो। तो ऐसे में आप एक प्रकार से बहुत आजाद फील करोगे। जो पॉलिटिकल प्रेशर आप पर आमतौर पर रहता है ना, इलेक्शन के समय नहीं रहेगा, क्योंकि तब आपके पास इलेक्शन ऑफिसर के रूप में कई सारी एक्स्ट्रा पावर्स आ जाएंगी। समझ गए मेरी बात? तो ये जिला निर्वाचन अधिकारी होता है, वह जिले में प्रत्येक निर्वाचन के लिए निर्वाचन अधिकारी और प्रत्येक मतदान केंद्र के लिए पीठासीन अधिकारी की नियुक्ति करता है। वही जो मैं आपसे कह रहा था कि हर एक बूथ के लिए एक पीठासीन अधिकारी की नियुक्ति वही करेगा और पूरे निर्वाचन वही करवाएगा। अब आइए भारत के निर्वाचन आयोग का दृष्टि, लक्ष्य और सिद्धांत, इसका विजन क्या है, ठीक है, इसका विजन क्या है, इसका लक्ष्य क्या है, इसके सिद्धांत क्या है, इस पर समझें तो भारत का चुनाव आयोग श्रेष्ठता का एक संस्थान बनना चाहता है। इसका विजन ये है। इसको क्या चाहिए, मतलब ये दुनिया में सबसे श्रेष्ठ, ठीक है, election commission of India, Bharat का जो चुनाव आयोग है श्रेष्ठता में दुनिया में नंबर वन पे जाना चाहता है। मतलब एक ऐसे उत्कृष्ट संस्थान के रूप में ये बनना चाहता है जो कि दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र में चुनावों को निष्पक्ष और स्वतंत्रता के साथ संपन्न करा पाए बिना किसी कमी के, दिक्कत के। ऐसा वो भारत और विश्व में सक्रिय क्रियाशीलता, भागीदारी और चुनावी लोकतंत्र को गहराई और मजबूती प्रदान करके कर रहा है। दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है, तो मैं आपको ये बात तो पता ही होगी कि इतने बड़े लोकतंत्र में चुनाव कराना आसान नहीं है, ये बात तो आप मानेंगे।
इलेक्शन कराना भारत में आपको लगता है कि बहुत आसान है? सबसे पहले तो देखो कितने तरह के विविधता वाले लोग हैं, अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग दिमाग वाले लोग हैं, अलग-अलग संस्कृति के, जाति के, धर्म के, मान्यता के लोग हैं। फिर आपने देखा होगा भारत में समानता असमानता भी बहुत ज्यादा है। जातिगत रूप से आपने देखा होगा कि कहीं पर पिछड़ों को वो अधिकार नहीं मिले आज भी जो मिलना चाहिए। इसके अलावा आपने देखा होगा सामाजिक असमानता के साथ शैक्षिक असमानता भी, कई सारे लोग पढ़े लिखे नहीं है, कई सारी महिलाएं घर से जाके वोट डालने में इंटरेस्टेड नहीं होती। अब तो बहुत कुछ सुधर गया। पहले तो मैं आपको बता दूं कि महिलाएं वोट डालने ही नहीं जाती थी, अब तो फिर भी महिलाओं के वोटिंग प्रतिशत भारत में लगातार बढ़ते जा रहे हैं। मैं आपको बताऊं 1952 का जब पहला इलेक्शन हुआ था ना, आप हंसोगे, 1952 में पहला इलेक्शन हुआ था तो लाखों महिलाओं का वोटिंग का निर्वाचन जो है ना, मतलब जो उनका वोटर का जो पंजीकरण था, जो रजिस्ट्रेशन था, वो रद्द हो गया था, क्योंकि उन्होंने अपना पति का, अपने पति का नाम बताने से मना कर दिया था। मतलब भारत में ये हालत है कि बहुत सारी महिलाएं अपने पति का नाम भी नहीं लेती, चुन्नू के पापा, मुन्नू के पापा, ये यही हमारे यहाँ चलता रहता है, समझे आप। तो कई सारी महिलाओं का जो है पंजीकृत जो है पंजीकरण था वो रद्द हो गया, वोट नहीं डाल पाई वो। और वैसे भी भारत में महिलाएं वोट डालने जाती, घर से निकलना चाह बहुत मुश्किल मानते। अब तो फिर काफी कुछ चीजें सुधरी हैं, तो इलेक्शन कराना इतना आसान नहीं है। फिर इसके अलावा आपको पता है बाहुबल, धन बल का प्रयोग होता है, धांधली होती है, धर्म के आधार पर वोट मांगे जाते हैं, जाति के आधार पर वोट मांगे जाते हैं, समझ गए। लक्ष्य क्या है? लक्ष्य है भारत का चुनाव आयोग स्वतंत्रता, स्वायत्तता और अखंडता को बनाए रखता है। ये भी आपको पता है कि इसका जो लक्ष्य है, भारत में चुनाव आयोग स्वतंत्रता अपनी भी और लोकतंत्र को भी पूरी तरीके से मजबूत बनाने के लिए स्वतंत्रता, स्वायत्तता और अखंडता को बनाए रखता है, स्वतंत्र, दोष मुक्त, ठीक है, और पारदर्शी चुनाव को संपन्न कराने के लिए उच्चतम पेशेवर मानदंडों का पालन करता है। चूंकि इसको चुनाव करवाना है कैसे? स्वतंत्र, बिना किसी दोष के, और ये मैं आपको चुनावी सुधार में पढ़ाऊंगा। एक चैप्टर आपका इलेक्टोरल रिफॉर्म्स का भी है, चुनावी सुधार का भी है। आजादी के बाद से पहले चुनाव से लेके आज तक क्या बदला चुनाव में, आपको पता है बहुत कमियां हैं भारत में आज भी। वैसे तो मैं आपको बताऊं कि दुनिया में चुनाव की कोई प्रणाली कभी आदर्श नहीं हो सकती, ये एक ऐसी प्रणाली है जिसमें निरंतर सुधार हमें करते रहना पड़ता है। परंतु फिर भी, फिर भी आप ये मानोगे कि भारत में इलेक्शन को लेके बहुत सारे सुधार हमने किए हैं और बहुत सारे सुधार अभी भी बाकी हैं। आज भी आपको पता है कि धन का प्रयोग इलेक्शन में बहुत होता है, हम रोक नहीं पाए उसको अभी भी।
अभी भी प्रत्याशी करोड़ों रुपए खर्चा करके वहां तक जाते हैं और फिर उसके बाद में धांधली और घूसखोरी और भ्रष्टाचारी करके वो पैसा वसूलने की कोशिश करते हैं। इसके अलावा आज भी देश में सांप्रदायिकता की राजनीति हो रही है, जातिवाद की राजनीति हो रही है, कई चुनौतियां हैं, अभी भी चुनौतियां हैं। पर हम उन समितियों के बारे में बात करेंगे चुनाव सुधार में। जैसे आपने बहुत सारी समितियों का नाम सुना होगा, दिनेश गोस्वामी समिति का नाम सुना होगा आपने। ऐसी समितियां जो समय समय पर बनी और उनकी सिफारिशें आई और हमने लागू किया भी है, ठीक है। तो ये मेन चीज है ये, ताकि सरकार और चुनावी लोकतंत्र में विश्वास मजबूत हो। अब आते हैं सिद्धांत, वो सिद्धांत जो चुनाव आयोग को गाइड करते हैं, निर्देशित करते हैं। कौन कौन से सिद्धांत हैं? हाँ, ये तो आपको मानना पड़ेगा कि सुधार हुए हैं, पर यह बात भी सच है ना कि आज भी देश का पढ़ा लिखा व्यक्ति तक भारत में इलेक्शन पर शक करता है। बहुत सारे लोग आज भी, और ये आज से नहीं, आजादी के बाद से ही बता रहा हूं मैं आपको, इलेक्शन को लेकर कई सारे लोग ऐसे हैं ना जो प्रश्न चिन्ह उठाते आए हैं। और ये बात से आप इनकार नहीं करोगे कि भारत में कई बार जो लोग डिजर्व करते हैं वो नहीं जीत पाते और उनकी जगह ऐसे लोग जीत जाते हैं कि शायद जिन्हें वहां नहीं होना चाहिए, पर वो कैसे जीत जाते हैं? उसी को तो दूर करना है। वो जीते कैसे? या तो उनको किसी समुदाय विशेष ने जितवा दिया, या वो पैसे के दम पर जीत गए, शराब पिला के या वोट खरीद के, और ये चीज आज भी होती है, ठीक है। तो कई तरह की धांधलियां होती रहती हैं, पहले ज्यादा थी, अब कम हुई है, और अब तो और धीरे धीरे कम होता जा रहा है। संविधान में दिए समानता, समता, निष्पक्षता और स्वतंत्रता के मूल्यों को बनाए रखना। सबसे पहले तो इसको कहां से, ये कहां से गाइड होता है? सबसे पहले तो देखो समानता, क्योंकि हमारे प्रस्तावना में भी समानता की बात की गई है, हमारे मौलिक अधिकारों में भी समानता समता की बात की गई है। निष्पक्षता और स्वतंत्रता जैसे मूल्यों को बनाए रखना। मैंने एक दिन आपसे पूछा भी था कि आप कैसे कहेंगे कि किसी देश में लोकतंत्र है? हम कहते हैं ना डेमोक्रेसी, तो डेमोक्रेसी या लोकतंत्र किस देश में है कि नहीं, इसको दो चीजें निर्धारित करती हैं। मेरी बात समझ रहे हो आप? दो चीजों से निर्धारित होता है कि देश में लोकतंत्र है कि नहीं। अगर ये दोनों चीजें हैं तो वहां लोकतंत्र है, और नहीं है तो लोकतंत्र नहीं होगा। कौन सी दो चीजें? नंबर एक, पहली चीज तो यह है कि उस देश में स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव होने चाहिए। मतलब चुनाव में किसी एक वर्ग को, किसी भी व्यक्ति को कोई खास एडवांटेज नहीं होना चाहिए। दूसरी चीज है नियमित चुनाव होने चाहिए। नियमित, यदि नियमित अंतराल पर चुनाव होते हैं, चुनाव निश्चित समय पर होते हैं, जैसे भारत में आप देखोगे भारत में लोकतंत्र हम कहते हैं ना है, क्योंकि ये दोनों चीजें हैं। हमारे यहाँ नियमित अंतराल पर चुनाव होते हैं, हर पांच साल में एक बार भारत में चुनाव लोकसभा के, विधानसभा के होते हैं। और दूसरा कि चुनाव निष्पक्ष और स्वतंत्र भी होते हैं। इसीलिए आप कहोगे कि भारत में लोकतंत्र, और दुनिया में हर जगह आपको ये लोकतंत्र, जैसे आप देखो चाइना में, मैं अगर आपसे पूछूं क्या चाइना में डेमोक्रेसी है, क्या चाइना में लोकतंत्र है, आप कहोगे नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि आपको चाइना में स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव नहीं मिलेंगे। ठीक है, चलिए अब ये आपको समझ में आ गया होगा। आगे देखो, महत्तम विश्वसनीयता, स्वतंत्रता, शुचिता, पारदर्शिता, सच्चरित्रता, जवाबदेही, स्वायत्तता और पेशेवर दृष्टिकोण के साथ चुनाव संपन्न कराना। मतलब ज्यादा से ज्यादा लोगों का विश्वास बढ़े चुनाव प्रणाली में, आस्था बढ़े, स्वतंत्रता, ज्यादा से ज्यादा स्वतंत्रता के साथ चुनाव हो, शुचिता के साथ हो, पारदर्शिता ट्रांसपेरेंसी के साथ हो। जैसे अभी आपने देखा होगा कि वीवीपैट वाला कॉन्सेप्ट आया है। अगर आप इलेक्शन में भाग लेते हैं, वोट डालते हैं, तो आपको स्क्रीन पर कुछ सेकंड्स के लिए एक पर्ची दिखाई देगी। आपने जिसको वोट दिया है, आपका वोट उसी को गया है कि नहीं, वो आप उसमें देख सकते हैं। और कुछ पर्चियों को निकाल के उसको मिलाया भी जाता है ताकि ये तय किया जा सके कि वहां धांधली नहीं हो। ठीक है, voter verified paper audit trail, नाम आपने सुना होगा। पूरा फुल फॉर्म क्या है वीवीपैट का? Voter verified paper audit trail. आगे समझ में? ठीक है, तो ये आप देख सकते हो वीवीपैट जो है, वीवीपैट एक प्रकार से क्या है, आपको ये कंफर्म करने के लिए, और ये चुनाव सुधार से जुड़ा हुआ है। ऐसे ही आप देखोगे कि भारत में लगातार चुनाव सुधार हम लोग करते जा रहे हैं। फिर समावेशी मतदाता केंद्रित और मतदाता स्नेही वातावरण चुनाव प्रक्रिया द्वारा सभी योग्य नागरिकों की चुनाव में भागीदारी सुनिश्चित करना। इसका मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। कभी आपने सुना है पिंक बूथ? सुना है? एक बड़ा ही रोचक सा कॉन्सेप्ट भारत में लाया गया है Election Commission के द्वारा, पिंक बूथ।
क्या है पिंक बूथ जानते हैं? महिलाओं को ज्यादा से ज्यादा वोटिंग करने के लिए प्रेरित करने के लिए, उनको मतदान केंद्र तक लाने के लिए कॉन्सेप्ट बनाया। मतलब इस तरह का मतदान केंद्र जो पिंक बूथ के नाम से जाना जाता है, वहां पर पूरा जो कॉन्सेप्ट है ना, मतलब वहां पर महिलाएं ही होंगी, जितने भी वहां कर्मचारी अधिकारी हैं वो सब महिलाएं होंगी, ताकि महिलाएं जो है थोड़ा सा वहां पर शर्म वगैरह फील ना कर पाए, बेहिचक वोट डाल पाए। इसके अलावा पूरे जो बूथ है उसको सजाया जाता है पिंक कलर के अलग अलग चीजों से, पूरा के पूरा वो है ना एक प्रकार से गुलाबी सा बूथ बनाया जाता है। और पिंक बूथ एक ऐसी चीज है जो महिलाओं को आकर्षित, क्योंकि आपको पता है भारत में वोटिंग डालने में कौन कौन पीछे है वोट डालने में, आप देखेंगे बहुत सारी महिलाएं वोट डालने नहीं आती, उनको आकर्षित करने के लिए आपने एक कॉन्सेप्ट अपनाया। युवा, कई सारे युवा हैं जो वोट डालने में इंटरेस्टेड नहीं होते, इसके लिए चुनाव आयोग ने कैंपेन चलाया, आपको पता है, है ना। आपने देखा होगा कि कई सारे ऐड आते हैं, कई सारे ऐसे प्रचार के विज्ञापन चुनाव आयोग के आते हैं जिसमें युवाओं को वोट डालने के लिए प्रेरित किया जाता है। समझ गए आप? तो ये पिंक बूथ का कॉन्सेप्ट ऐसा ही है कि चुनाव प्रक्रिया में मतदाताओं को थोड़ा सा अच्छा वातावरण देना, अच्छी फीलिंग देना, चुनाव प्रक्रिया के हित में राजनीतिक दलों की भागीदारी जो है स्टेक होल्डर्स की भागीदारी करवाना, निर्वाचन प्रक्रिया के बारे में स्टेक होल्डर जैसे मतदाता, राजनीतिक दल और चुनाव अधिकारी, उम्मीदवार और सामान्य जनता में जागरूकता का प्रसार करना, देश की चुनाव व्यवस्था में विश्वास भरोसा बढ़ाना। तो कई सारे आपने देखा होगा कि सरकारें हमारे यहाँ प्रचार करती हैं, वैसे चुनाव आयोग भी प्रचार करता है। चुनाव आयोग लोगों को लगातार प्रेरित करता है कि घर से निकलिए और वोट डालिए। पहले क्या होता था पता है आपको, चुनाव के दिन छुट्टी घोषित करवाई गई ताकि लोग जो है काम धंधा छोड़ के चुनाव में वोट डालने जा सके, क्योंकि लोकतंत्र का एक बड़ा उत्सव है, इसमें आपको अपने आहुति तो देनी ही है, ये एक महायज्ञ की तरह होता है, तो इसके लिए छुट्टी दी गई। अब लोगों ने क्या करना शुरू कर दिया मालूम है? लोगों ने इलेक्शन वाले दिन को छुट्टी की तरह बिताना शुरू कर दिया। जिस दिन इलेक्शन होते परिवार को लेकर निकल गए कहीं, सुबह से शाम तक सैर कर रहे और घूम फिर के आ गए। तो Election Commission ने ये चीज क्लियर की कि आपको छुट्टी के लिए छुट्टी नहीं दी है कि आप आराम से सैर करते रहो परिवार के साथ, आपको इलेक्शन में वोट डालने के लिए छुट्टी आपका कर्तव्य है। पहले वोट डालिए, उसके बाद आपको दिन भर जो करना है करिए। फिर ये भी आपको पता होगा कि भारत में कई लोग ये डिमांड करते हैं कि इलेक्शन में वोटिंग को कंपलसरी करो। बहुत समय से ये मांग उठ रही है, कई देशों में है, चुनाव में वोट डालना कंपलसरी किया जाए। मतलब अगर कोई व्यक्ति चुनाव में वोट ना डाले तो उसके ऊपर दंड की व्यवस्था की जाए, कुछ भी उसको दंड दिया जाए, सजा दी जाए, नहीं तो वो करेगा नहीं।
जैसे आपको पता है ना <coughs> कि हेलमेट, ठीक है, हेलमेट जो है भारत में लोग नहीं पहनते, बहुत सारे लोग नहीं पहनते। सबको पता है कि ये हेलमेट आपकी और दूसरों की सुरक्षा के लिए, फिर भी नहीं पहनते। तो इसके लिए सरकार जो है चालान काटती है, पुलिस वाले आपको पकड़ के चालान काटते हैं, नियम बनाए गए हैं, तो फिर उस डर से लोग हेलमेट पहनने लगे। तो कई लोगों को ये मानना है कि भारत में लोग ऐसे नहीं सुधरेंगे, आप इसके लिए नियम बनाओ, कानून बनाओ बकायदा कि वोट नहीं डालोगे तो आपको जो है क्या किया जाएगा, दंड दिया जाएगा, सजा दी जाएगी। अब इसके विपक्ष में भी लोग तर्क देते कि ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि ये तो हमारे व्यक्तिगत अधिकारों के खिलाफ है। वोट डालने का अधिकार है हमें, तो वोट डालने के अधिकार में न डालने का अधिकार भी शामिल होता है। ये तो जबरदस्ती है, आप जबरदस्ती किसी से नहीं करवा सकते कि उसके मन के विपरीत जाके कोई काम करवाओगे आप। तो ये है कि <coughs> भारत में वोट डालना जो है ऐसा कोई कंपलसरी कानून नहीं है, पर ऐसा कई लोग डिमांड करते हैं कि होना चाहिए। ये आपको समझ में आ गया होगा। इसी के साथ में एक और चीज जुड़ी हुई है, एक और चीज जुड़ी हुई है, जैसे आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग, ठीक है, नोटा में वोट डालते हैं। तो कई लोग ये कहते हैं कि नोटा के वोट को आपको कुछ करना चाहिए, नोटा में वोट डालना तो फालतू हो जाता है। अगर किसी बूथ पर या किसी मतदान केंद्र में या कहीं भी अगर मान लो कि 50% ज्यादा लोगों ने नोटा पर वोट दिया तो वहां चुनाव रद्द करवाओ, फिर उसका मतलब क्या रह गया आपने नोटा डाल रखा है। ऐसे कई सारी चीजें जो हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे। चुनावी सेवाओं के प्रभावकारी और पेशेवर निष्पादन के लिए मानव संसाधन विकसित करना। आपको पता है कि भारत में एक मूल कर्तव्य वाला भाग है चार क, है ना, और चार क में भी आपको पता है कि हमारे ग्यारह मूल कर्तव्य हैं। कई लोग ये सुझाव देते हैं कि मूल कर्तव्य में काहे नहीं शामिल करते हो, चुनाव में मतदान करना मूल कर्तव्य होना चाहिए नागरिकों का। फिर चुनावी प्रक्रिया के आसान निर्वहन के लिए श्रेष्ठ संरचना तैयार करना, सभी क्षेत्रों के सुधार के लिए तकनीकी अपनाना, आदर्श और लक्ष्य की श्रेष्ठता पूर्ण प्राप्ति के लिए नवाचार प्रक्रियाओं का अपनाने का प्रयास करना, देश की चुनावी व्यवस्था में लोगों के विश्वास और भरोसे को बनाए रखना, ये काम इसका बड़ा महत्वपूर्ण है। भाई लोगों का विश्वास अगर उठ गया ना चुनाव प्रक्रिया से, लोकतंत्र से, तो फिर लोकतंत्र किसी काम का नहीं रहेगा। जैसे हम लोग न्यायपालिका में जाते हैं तो इस विश्वास के साथ कि हमें न्याय मिलेगा। अगर लोगों को ये भरोसा हो जाए कि न्यायपालिका में न्याय नहीं मिलता, वहां जाने से कोई फायदा नहीं, तो कोई जाएगा?
सोचिए कि आप एक डॉक्टर हैं तो आपके पास मरीज तभी इलाज कराने आएंगे ना जब उनको लगता है कि आप ठीक कर पाएंगे। अगर मरीजों को लगेगा कि आपको बीमारी का इलाज करना ही नहीं आता तो आपके पास कौन मरीज आएगा? तो आपको भरोसा जो है ना बनाए रखना पड़ेगा, ये सबसे महत्वपूर्ण काम है चुनाव आयोग का। तो ये हमारा election commission of India वाला मामला खत्म हो गया। अब हमारा अगला आयोग जो है, अगला आयोग बड़ा महत्वपूर्ण है। Election Commission के बारे में तो ये सारी चीजें हो गई। अभी अलग से इसमें एक चैप्टर और है, अलग से इसमें एक चैप्टर और है, और वो चैप्टर है भारत में चुनाव सुधार को लेकर। वो बहुत डिटेल में बात करेंगे फिलहाल, लेकिन हमारा जो अगला चैप्टर है वो हम बात करें। और ये संस्था आपको पता है कि हमारे लिए बड़ी महत्वपूर्ण है। जैसे निर्वाचन आयोग एक संवैधानिक संस्था है, जैसे निर्वाचन आयोग एक स्वतंत्र संस्था है, वैसे ही ये संस्था भी एक संवैधानिक संस्था है और एक स्वतंत्र संस्था है। और इससे उम्मीद की जाती है कि ये भारत में जो लोग सच में योग्य हैं उन लोगों को वहां तक पहुंचाए जो वो डिजर्व करते हैं। इसे मेरिट पद्धति का प्रहरी कहा जाता है। और आपको नाम देख के समझ में आ गया होगा कि मैं किसकी बात कर रहा हूं। ठीक है, मैं बात कर रहा हूं 43 चैप्टर जो है हमारा इस बुक का, संघ लोक सेवा आयोग। संघ लोक सेवा आयोग जिसे आप लोग शॉर्ट में यूपीएससी कहते हैं, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन कहते हैं, और इसी आयोग के द्वारा ली जाने वाली परीक्षा की हम तैयारी कर रहे हैं। इसीलिए लोग कहते हैं यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं। यूपीएससी की तैयारी नहीं कर रहे, तैयारी किसकी हो रही है? तैयारी यूपीएससी के द्वारा ली जाने वाली सिविल सर्विसेज एग्जाम की हो रही है। हम तैयारी कर रहे हैं सिविल सेवा परीक्षा की। यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं कि आपको सीधे यूपीएससी में जाना है? क्या आप सीधा इस एग्जाम की तैयारी करके आयोग में चले जाओगे? अब बोलने में बच्चे बोलते हैं और सभी गलत बोलते हैं, ठीक है। तो यूपीएससी की तैयारी, यूपीएससी सिविल सर्विसेज की तैयारी, तो यूपीएससी है क्या, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन है क्या, इसको समझें। यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन बहुत महत्वपूर्ण संस्था है। एक बात आपको पता है कि चाहे कोई फैक्ट्री हो, चाहे कोई राज्य हो, चाहे कोई देश हो, कोई भी हो, किससे चलता है? कर्मचारियों से चलता है, लोगों से चलता है। और जितने योग्य कर्मचारी होंगे, जितने योग्य लोग होंगे, उतना ही बेहतर काम कर पाएगा। अब भारत सरकार हो चाहे राज्य सरकार हो, कोई भी सरकार हो, लेकिन सरकारों को काम करने के लिए योग्य कर्मचारियों की, प्रशिक्षित कर्मचारियों की जरूरत होती है कि नहीं?
आप सोचिए, कल्पना करिए कि आप किसी व्यक्ति के पास जाते हैं और वो आपका ऑपरेशन करने वाला है और आपको ये पता चले कि इस व्यक्ति को ऑपरेशन के बारे में कुछ भी नहीं पता या ये फेक या झूठी फर्जी डिग्री के साथ डॉक्टर बना हुआ है, तो आप उस व्यक्ति से ऑपरेशन करवाएंगे ही नहीं फिर, क्योंकि आपकी जान को खतरा है, क्योंकि उस व्यक्ति को इस चीज का नॉलेज ही नहीं। सोचिए, जिन लोगों के कंधों पर देश को चलाने की जिम्मेदारी है उन लोगों के पास में वो योग्यता होनी चाहिए ना। अब दिक्कत क्या है कि ये पद इतने बड़े होते हैं, इतने महत्वपूर्ण होते हैं कि इन पदों पर हर कोई जाना चाहता है। आम आदमी भी जाना चाहता है और खास भी जाएगा, मतलब एक मंत्री भी चाहेगा कि उसका बेटा आईएएस बने, आईपीएस बने, एक रिक्शा वाले का, एक किसान का, सब एक मजदूर का, हर तरह के लोगों का एक सपना होता है कि वो भारत में इन पदों पर जाए। तो आप सोचिए कि इन पदों पर जाने के लिए क्या प्रक्रिया होनी चाहिए, क्योंकि अगर कोई प्रक्रिया नहीं होगी ना तब तो फिर छोटे लोगों के लिए दरवाजे बंद। अंग्रेजों के काल में ऐसा हुआ था। आपको पता है भारत में गवर्नर जनरल आया जिसका नाम था लॉर्ड कार्नवालिस। लॉर्ड कार्नवालिस ने क्या किया जानते हैं? लॉर्ड कार्नवालिस ने एक बात दिमाग में उसके क्लियर थी कि भारत के जितने भी बड़े-बड़े पद हैं सिविल सेवा के, कंपनी के जितने बड़े पद हैं, इन पर सिर्फ अंग्रेजों को ही रखना है। और अंग्रेजों को क्यों रखना है? क्योंकि भारत में लंबे समय तक शासन करना है तो ये पद किसी भारतीय के पास नहीं होना चाहिए। यदि इन पदों पर भारतीय आ गए तो फिर हमें यहां से अपना सामान समेट के और ब्रिटेन जाना पड़ेगा। तो आपको पता होगा, ठीक है, आपको पता होगा कि उसने क्या किया, सिविल सेवा का यूरोपीयकरण कर दिया। जानते हो ना, हिस्ट्री में पढ़ते होंगे आप। सारे बड़े-बड़े पद सेना में, पुलिस में, प्रशासन में, न्यायपालिका में, सब अंग्रेजों के लिए आरक्षित कर दिए। भारतीय बड़े-बड़े पदों पर नहीं जा सकते थे। ऐसा ही भारत में सरकार भी कर सकती। सोचिए, क्या सरकार के मंत्री, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति या जो बड़े-बड़े नेता होते हैं, क्या वो नहीं चाहते कि इनके बेटे, इनके बच्चे वहां जाए? तो वो अपने बच्चों को वहां पर बैठा देंगे, बड़े आराम से अपने बच्चों को जो है उन जगहों पर नियुक्त कर देंगे। किसी को डीएम बना दिया, किसी को एसपी बना दिया कहीं का। पर ऐसा होगा तो बताओ फिर योग्यता का क्या होगा? फिर तो कोई भी व्यक्ति चाहे वो अयोग्य हो वहां बैठ जाएगा। इसीलिए ये बहुत जरूरी है कि इन पदों पर जो नियुक्ति हो वो एकदम पारदर्शिता के साथ हो, और बहुत ही जरूरी है कि वो उन लोगों की हो जो योग्य हो। और ये कौन तय करेगा बताओ सर? सरकार के लिए कौन योग्य और सबसे बेस्ट जो माइंड है उनको लेकर आएगा?
ये काम करता है यह आयोग। इसी आयोग की बदौलत भारत में दूर दराज के गांव में, जहां आज भी बहुत सारे संसाधन नहीं है, मतलब वहां गांव में जाने के लिए रोड भी नहीं है, वहां न तो बिजली है, है तो पूरे समय रहती नहीं है, कुछ भी ज्यादा संसाधन नहीं, कोई सुविधा नहीं, पर वहां बैठा हुआ कोई बच्चा भी सपने देखता है कि मैं कभी आईएएस बनूंगा या आईपीएस बनूंगा। वो ये सपना क्यों देख पाता है जानते हैं? क्योंकि वो एक बात जानता है कि इस देश में ये पद सभी के लिए खुले हैं, जो योग्य है वो जाके बैठ जाए। यहां पर किसी की मनमानी नहीं चलती, यहां सिफारिश नहीं चलती। यही यही रोल है जो इस संस्था को इतना इंपॉर्टेंट बनाता है। आप भी तो कई सारे अलग-अलग बैकग्राउंड से आते हो ना, क्या आप सबके पिताजी कोई बड़े अधिकारी हैं, कि आपके सबके पिताजी नेता हैं, मंत्री हैं या कोई बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं? मैक्सिमम बच्चे मैं आपको बता दूं कि जो हमारे यहाँ पर तैयारी करने के लिए आते हैं ना, वो निचले तबके के होते हैं, लेकिन सपने देख पा रहे हैं ना, और सपने इसीलिए देख पा रहे हैं क्योंकि ये संस्था है। इसको हटा दो आप, इस संस्था को हटा दो तो आप तैयारी करने से पहले ही हथियार डाल दोगे। फायदा क्या है, हमारा होना तो है ही नहीं। तो ये भारत का केंद्रीय भर्ती अभिकरण, सबसे पहले तो ये ध्यान रखना कि ये क्या करता है। ये एक ऐसी संस्था है जो भारत में, ठीक है, सरकार के लिए, केंद्र सरकार के लिए भर्ती का काम करता है, एजेंसी है एक प्रकार, रिक्रूट करती है। ये एक स्वतंत्र, दो चीजें, स्वतंत्र और संवैधानिक। संवैधानिक इसलिए है क्योंकि संविधान में, और संविधान में इसलिए है क्योंकि ये कोई छोटी मोटी संस्था नहीं है। इस संस्था में किसी भी तरह का परिवर्तन करना हो तो संविधान में संशोधन करना पड़ेगा, ऐसा नहीं कर सकती सरकार, ठीक है। दूसरी चीज, ये स्वतंत्र है, और स्वतंत्र इसीलिए ताकि भारत में हर व्यक्ति को, आपने देखा ना, अवसर की समता बोलते हैं, अवसर की समता दी जाए कि आपके परिवार का आर्थिक या जो फाइनेंशियल बैकग्राउंड है वो कैसा रहा है, आपके परिवार में लोगों का जो है किस प्रकार का पहुंच फेक है कि नहीं है, जेक जरिया है कि नहीं, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो एक स्वतंत्र और एक संवैधानिक निकाय या संस्था है क्योंकि इसका गठन संवैधानिक प्रावधानों के माध्यम से किया गया है। समझ में, यही चीज इस संस्था को इतना ज्यादा स्पेशल बनाती है। कहां है? अगर मैं आपसे कहूं कि ये संविधान में है और ये संवैधानिक है, तो अगला क्वेश्चन दिमाग में आएगा कि संविधान में है तो कहां है? संविधान में है भाग पंद्रह से पहले वाला जो भाग है, मतलब पंद्रह में निर्वाचन आयोग है, Election Commission है, ये भाग चौदह में है। भाग चौदह में फोर्टीन, पार्ट फोर्टीन, क्योंकि फोर्टीन ए में जो हमारे ट्रिब्यूनल्स है, अधिकरण है, भाग 14 में अनुच्छेद 315 से 323 तक, ठीक है, आर्टिकल 315 टू 323, ये हमारे संविधान के प्रावधान इसी से जुड़े हुए हैं। संघ लोक सेवा आयोग, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन की स्वतंत्रता, शक्तियां और कार्य के अलावा इसके संगठन, इसके सदस्यों की नियुक्तियां, बर्खास्तगी आदि का विस्तार से वर्णन, सब कुछ संविधान में लिख दिया। लिखना बहुत जरूरी है, आपको पता है। कल को कोई प्राइम मिनिस्टर ऐसा आ जाए कि जो चाहे कि यार नहीं, चेंज करते हैं, हम सिर्फ अपने अपने वालों को मौका देंगे, तो वो ऐसे नहीं कर सकता, क्योंकि सब संविधान में लिखा है। विशेष बहुमत से दोनों सदनों से पारित करा के संविधान में संशोधन करना पड़ेगा। तो यहां पर आपको सब कुछ विस्तार से मिल जाएगा, इनकी पूरी चीज सब। सबसे पहले संरचना, हर आयोग की अपनी एक संरचना होती है। जैसे अभी हम निर्वाचन आयोग पढ़ रहे थे तो आपने देखा कि निर्वाचन आयोग में एक मुख्य निर्वाचन आयुक्त है, दो अन्य निर्वाचन आयुक्त है, टोटल तीन लोग हैं। वैसे ही यूपीएससी की संरचना में भी आप देखो कि ये आयोग भी बहुसदस्यीय है, यहाँ भी बहुत सारे सदस्य और लोग हैं। एक अध्यक्ष होता है, आमतौर पर एक अध्यक्ष और कुछ अन्य सदस्य होते हैं। अब यहाँ पर आपको एक चीज क्लियर करनी है कि संविधान फिक्स नहीं करता कि कितने सदस्य होंगे। एक अध्यक्ष होगा लेकिन उसके साथ कुछ सदस्य होंगे जो भारत के राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किए जाते हैं। मतलब सीधे से समझ लो, यूपीएससी में सदस्यों की संख्या का उल्लेख ये संविधान नहीं करता, ठीक है। ये संविधान नहीं बताता है कि एग्जैक्टली कितने मेंबर्स इस आयोग में होंगे, दो, चार, छह, आठ कितने भी हो सकते हैं। यह भारत के राष्ट्रपति के ऊपर छोड़ दिया गया है कि वो आयोग की संरचना का निर्धारण करे। आमतौर पर यहां पर आपने पढ़ा होगा कि यहां एक से लेकर, मतलब एक अध्यक्ष के अलावा लगभग नौ दस सदस्य और होते हैं। मतलब अगर नौ सदस्य है तो टोटल दस हो जाएंगे, दस सदस्य हैं तो टोटल ग्यारह हो जाएंगे। इतना हमारे यहां पर किया जाता है, ठीक है। आमतौर पर इस आयोग में अध्यक्ष समेत नौ से ग्यारह सदस्य होते हैं। मतलब अगर हम कम से कम देखें तो अध्यक्ष के अलावा आठ सदस्य हो सकते हैं या अध्यक्ष के अलावा दस हो सकते हैं। दस से ज्यादा नहीं, दस से ज्यादा हम लोग सदस्य की नियुक्ति नहीं करते, मतलब ग्यारह के आगे नहीं बढ़ते और नौ से कम भी नहीं। हमारी कोशिश होती है कि हम इसके बीच में कहीं रखें संरचना को आयोग की। कारण यह कि इस देश में इतने बड़े जो है, देश में संविधान के प्रावधानों के अनुसार जो है आयोग बनाया गया है, तो इसका जो काम है वो बड़ा महत्वपूर्ण है। तो उस एग्जाम को, उस परीक्षा को, उस भूमिका को करवाने के लिए कम से कम इतने लोग तो होने चाहिए कि आयोग को दिक्कत ना आए, और इतने भी नहीं कि मतलब बहुत बड़ी फौज खड़ी करके बैठ गए आप।
काफी होते हैं। आप देखोगे ना, अगर किसी आयोग में 11 तक सदस्य हैं तो बहुत बड़ा आयोग माना जाता है। इसके अलावा सदस्यता या सदस्यों के लिए योग्यता का उल्लेख नहीं है। ठीक है, हमारे यहाँ पर यह बड़ी समस्या है कि हम योग्यता को ज्यादा महत्व नहीं दिए हैं, योग्यता को फिक्स नहीं किए ज्यादातर कि ये योग्यता होनी ही चाहिए। पर यहाँ भी एक चीज आपको मिल जाएगी कि कम से कम आधे सदस्यों को भारत सरकार या राज्य सरकार के अधीन कम से कम 10 वर्ष का काम करने का अनुभव होना चाहिए। अब इसका मतलब ये है कि सिर्फ सिविल सेवा के लोग, अगर आपको लग रहा है कि सिर्फ सिविल सेवा के लोग या कोई प्रशासनिक अधिकारी या सीनियर आईएएस आईपीएस ही इस आयोग में जाते हैं, ऐसा नहीं है। इस आयोग में सरकार किसी भी व्यक्ति की नियुक्ति कर सकती है जिसको सरकार के अधीन काम करने का कम से कम 10 साल का अनुभव। आमतौर पर इस संस्था में आपने देखा होगा कि थोड़े से ज्यादा आयु के लोगों को ही नियुक्त किया जाता है। आमतौर पर 45-50 के बाद वाले लोग, ज्यादातर वही लोग होते हैं जो बहुत सालों से, मतलब जिन्हें सार्वजनिक क्षेत्र का एक लंबा अनुभव होता है। वैसे प्रायोरिटी जो है ना वो दी जाती है सिविल सेवा के लोगों की। सिविल सेवा के लोगों को नियुक्त किया जाता है, इस बात की ज्यादा संभावना है। पर कई बार सरकार अपने राजनीतिक महत्वाकांक्षाओं के जरिए दूसरे लोगों को भी कर देती है। संविधान ने राष्ट्रपति को अध्यक्ष और सदस्यों की सेवा की शर्तें निर्धारित करने का अधिकार दिया है। अब पूरे आयोग की, चाहे वो अध्यक्ष हो चाहे सदस्य हो, इनकी सेवा की शर्तें क्या होगी ये निर्धारित करने का अधिकार संविधान राष्ट्रपति को देता है। कितना कार्यकाल होता है, आपको कार्यकाल तो पता होना चाहिए। तो कार्यकाल पद ग्रहण करने की तारीख से 6 साल या 65 वर्ष की आयु तक होगा। ठीक है, मतलब जिस दिन से व्यक्ति पद ग्रहण कर रहा है, शपथ ले रहा है सदस्य या अध्यक्ष के रूप में, वहां से 6 साल या 65 साल की आयु जो पहले हो जाए वहां तक ये पद धारण करते हैं। और कभी भी राष्ट्रपति को अपना त्यागपत्र, इस्तीफा सौंप सकते हैं कि हमें नहीं करना। अब उनके अपने व्यक्तिगत कारण हो सकते हैं, मन नहीं लग रहा हो या उनके ऊपर दबाव डाला जा रहा हो, अननेसेसरी प्रेशर क्रिएट किया जा रहा हो या कुछ भी ऐसा हो, तो आयोग के सदस्य इस्तीफा दे सकते हैं। लेकिन क्या इनको कार्यकाल के पहले हटाया जा सकता है? भाई ऐसा तो कोई पद ही नहीं बना, आप खुद देखोगे ऐसा कोई पद नहीं बना कि जिसमें कार्यकाल के पहले हटाया ना जा सकता। इस देश के सबसे बड़े पद पर बैठे हैं राष्ट्रपति, उन्हें हटा सकते हो महाभियोग लगा के। तो आपको पता है कि कार्यकाल पूरा होने के पहले हटाया तो इनको भी जा सकता है, क्योंकि इंसान ही तो है सब। मैं आपको बार-बार कहता हूं कि नियुक्ति के बाद पता थोड़ी चले कोई कैसा है।
कोई किसी के मन में जाके थोड़ी बैठा है कि यार ये कैसा निकल जाएगा, हमने सोचा कि अच्छा निकलेगा और बाद में मान लो कि वो गड़बड़ करने लग गया, तो हटाना तो पड़ेगा ना, कि वेट करोगे कि नहीं छह साल हो जाएंगे फिर हटाएंगे। हटाया कैसे जाएगा ये ध्यान रखो। हटाने की तरीका बहुत आसान है, इनको हटाया जाता है संविधान में ही वर्णित प्रक्रिया के अनुसार। बेसिकली इतना आसान भी नहीं है, मतलब ऐसा नहीं है कि राष्ट्रपति कभी भी हटा दे। सबसे पहले तो आपको ये ध्यान रखना है कि इनको हटाया जाता है राष्ट्रपति के द्वारा, और वो प्रक्रिया मैं आपको बताऊंगा क्योंकि वो सुप्रीम कोर्ट के रास्ते से होके जाती है। सुप्रीम कोर्ट के रास्ते से होके जाती है मतलब कि इस मामले में सुप्रीम कोर्ट इंपॉर्टेंट है, वो तय करता है कि हटाना है कि नहीं हटाना। जैसे सीएजी को हटाना हो या जज को हटाना हो तो संसद के द्वारा तय किया जाएगा, राष्ट्रपति नहीं करते। जैसे आपको यूपीएससी के अध्यक्ष और सदस्य को हटाना हो तो फिर आप सुप्रीम कोर्ट के पास जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट चेक करेगा हटाना है कि नहीं हटाना है, तो आप हटा सकते हो। अब राष्ट्रपति दो परिस्थितियों में संघ लोक सेवा आयोग के किसी सदस्य को कार्यवाहक अध्यक्ष भी नियुक्त कर सकता है। अब भाई ऐसा है कि समय का कोई भरोसा तो है नहीं, कभी हो सकता है कि अध्यक्ष जो है उनका पद खाली हो जाए किसी कारण से, मतलब अध्यक्ष जो है वो पद पर उनकी मृत्यु हो जाए, वो पद छोड़ दे या उन्हें हटा दे, या फिर अध्यक्ष अपना काम जो है नहीं कर पा रहा हो किसी कारण से, ठीक है, मान लीजिए कि बाईपास सर्जरी हो गई तो दो तीन महीने की छुट्टी, तो ऐसे में राष्ट्रपति सदस्यों में से किसी को कार्यवाहक या अस्थायी अध्यक्ष के रूप में नियुक्त कर सकते हैं, इसे आप एक्टिंग चेयरमैन कह सकते हो। ये मामला भारत के उपराष्ट्रपति जैसा ही है, जैसे उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के तौर पर काम करते कार्यकारी, वैसा ही है। कार्यवाहक अध्यक्ष तब तक काम करता है जब तक कि अध्यक्ष जो है वो पद को फिर से नहीं संभाल लेता या नया अध्यक्ष नहीं आ जाता, तब तक वो अपना काम करता है। अब आपको मैं हटाने का बता रहा था, ठीक है, हटाने का और समझ लो, इसके बाद हम क्लास खत्म कर देंगे, बस पांच मिनट की बात। भारत के राष्ट्रपति हटाते हैं संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों को, तो कैसे, प्रक्रिया क्या है, परिस्थितियां क्या है, देखो, या तो उसे दिवालिया घोषित कर दिया जाए, अगर किसी अध्यक्ष या सदस्य को दिवालिया घोषित कर दिया, बैंकरप्ट घोषित कर दिया गया है, तो उसे हटा दिया जाएगा राष्ट्रपति के द्वारा। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट के पास जाने की जरूरत नहीं है। यहां बच्चे बहुत कंफ्यूज होते, पता है, बहुत कंफ्यूज होते हैं। उन्हें क्या लगता है यूपीएससी के अध्यक्ष और सदस्यों को हर मामले में एससी या सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ही हटाया जा सकता है। ऐसा नहीं है, कुछ मामलों में सुप्रीम कोर्ट की जरूरत नहीं है। जैसे अगर अध्यक्ष या सदस्य दिवालिया हो गया, हटाया जा सकता है। अपनी पदावधि के दौरान पद के कर्तव्यों के बाहर किसी वेतन में लग जाए, मतलब यूपीएससी के अध्यक्ष या सदस्य का पद भी है, यहां से भी सैलरी ले रहा है और किसी दूसरी जॉब में भी लग गया, वहां से भी सैलरी ले रहा है, मतलब दोनों हाथों में लड्डू। तो ऐसा कोई व्यक्ति जो पद पर रहते हुए दूसरे काम में लग जाए और वहां से सैलरी लेने लग जाए, उसको हटा सकते हो। और मैं फिर बोल रहा हूं, बार बार बोल रहा हूं, इसमें सुप्रीम कोर्ट के पास जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अगर राष्ट्रपति ऐसा समझता है कि वह मानसिक या शारीरिक असक्षमता के कारण पद पर बने रहने के योग्य नहीं है, यदि मान लीजिए किसी सदस्य या अध्यक्ष का दिमागी संतुलन खराब हो जाए, मानसिक रूप से मान लो कि बावला हो जाए, हो जाते हैं लोग, आपको ऐसा लगता होगा कि कैसे होते, सब हो जाते। दरअसल दुनिया बड़ी रंग बिरंगी है, कब किसके साथ क्या हो जाए कोई नहीं जानता। कभी किसी को ऐसा कोई बहुत बड़ा हर्ट हो जाए, कोई मैटर हो जाए, तो फिर व्यक्ति का दिमाग भी खिसक जाता है कई बार, ठीक है, बहकी बहकी सी बातें करने लग जाता है इंसान। तो अगर मान लो कि कोई मानसिक रूप से थोड़ा सा अगर सक्षम हो जाए या शारीरिक रूप से हो जाए, शरीर में कोई दिक्कत हो जाए, लोग पैरालिसिस हो गया, लकवा मार गया, तो उसको राष्ट्रपति हटा सकते हैं। अब ये तो मैंने आपको जो तीन पॉइंट बताए, सबसे पहले तो ये समझो कि ये वो तीन पॉइंट हैं जब राष्ट्रपति यूपीएससी के किसी अध्यक्ष या सदस्य को हटा सकते हैं। अगर ये तीनों पॉइंट है तो, अगर इसके अलावा कोई मामला है तो मतलब ना तो वो पागल हुआ है, ना मानसिक रूप से पागल है, ना शारीरिक रूप से अक्षम है, ना कोई दूसरी जॉब कर रहा है और ना ही बैंक करप्ट हुआ है, दिवालिया हुआ है, तो कैसे हटाओगे आप? इसके अलावा अगर राष्ट्रपति आयोग के अध्यक्ष या सदस्यों को हटाना चाहें तो कदाचार के कारण हटा सकते हैं। एक कारण और है, एक आधार और है, कदाचार, मतलब घूस ले ले, बिक जाए। अब मान लो, इसको मैं आपको डिटेल में बताऊं, मान लो कि यूपीएससी के किसी अध्यक्ष या सदस्य पर यह इल्जाम लगे, आरोप लगे कि ये भाई साहब बिक गए और इन्होंने पेपर लीक करवाया, इन्होंने यूपीएससी सिविल सर्विसेज का जो पेपर था, प्री मेंस कोई सा भी ले लो, उसको इन्होंने लीक कर दिया, किसी को बता दिया, पैसे ले लिए, ये आरोप लग गया। अब क्या होगा, ये माना जाएगा कदाचार। इस मामले को भेजा जाएगा, अब राष्ट्रपति के पास जाएगा कि भाई राष्ट्रपति जी इनको हटाओ। तो राष्ट्रपति जी क्या करेंगे, राष्ट्रपति जी भेजेंगे सुप्रीम कोर्ट के पास, समझे। राष्ट्रपति कहेंगे ठीक है, मामले को भेजेंगे सुप्रीम कोर्ट के पास। सुप्रीम कोर्ट इस मामले की जांच करेगा। सुप्रीम कोर्ट इस बात की जांच करेगा कि क्या वास्तव में उस व्यक्ति ने पेपर लीक किया है, क्या उसने कुछ ऐसी गड़बड़ की है।
यदि सुप्रीम कोर्ट ने अपनी जांच में ये पाया कि हाँ ऐसा किया था, तो वो राष्ट्रपति को बोलेंगे कि हटा दो, राष्ट्रपति को सिफारिश करेंगे कि हटा दो, और राष्ट्रपति को हटाना पड़ेगा। समझ रहे मेरी बात? इट विल बी कंपलसरी. मतलब राष्ट्रपति के पास फिर ऐसा नहीं कि अच्छा सोचते हैं हटाना है। अगर सुप्रीम कोर्ट ने अपनी जांच में यह पाया कि इस व्यक्ति ने ऐसा कुछ नहीं किया है, आरोप निराधार है, ये इसको बदनाम करने की साजिश है, ये तो बेचारा एकदम हरिश्चंद्र जैसा है, बहुत ईमानदार है, इसने कुछ भी ऐसा नहीं किया, तो फिर वो बोलेगा नहीं मत हटाओ, क्योंकि इन्होंने ऐसा कुछ किया ही नहीं। आया समझ में कि नहीं? आ गया समझ में? कैसे सुप्रीम कोर्ट के अध्यक्ष या सदस्यों को पद से हटाया जा सकता है, समझे आप? अगर कदाचार का आरोप लगा है तो फिर ऐसे मामले में उच्चतम न्यायालय जांच करेगा, सीधा सुप्रीम कोर्ट। इस मामले में हाई कोर्ट को भी पावर नहीं है, ध्यान रखना। इस मामले में उच्च न्यायालय को भी पावर नहीं है, ये सिर्फ सुप्रीम कोर्ट की शक्ति है। क्योंकि यूपीएससी का लेवल समझोगे आप इससे तो यूपीएससी कितनी बड़ी संस्था है। सीधा सुप्रीम कोर्ट जांच करेगा और जांच के बाद बर्खास्त करने का परामर्श अगर वो देता है तो राष्ट्रपति अध्यक्ष या सदस्यों को पद से हटा सकते हैं। और अगर मान लो कि वो नहीं कहे तो आप हटा ही नहीं सकते, मन से नहीं हटा सकते। संविधान ये कहता है कि भारत का उच्चतम न्यायालय या सुप्रीम कोर्ट के द्वारा इस मामले में जो सलाह दी जाएगी, जो सिफारिश की जाएगी, वो राष्ट्रपति के लिए बाध्य है, मतलब राष्ट्रपति को मानना ही पड़ेगा। Is that clear? उच्चतम न्यायालय द्वारा की जाने वाली जांच के दौरान राष्ट्रपति संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और दूसरे सदस्यों को निलंबित कर सकता है। हाँ, ये हो सकता है, ये हो सकता है कि जब तक जांच चल रही है, जब तक मामला सुप्रीम कोर्ट में, वो आपको सस्पेंड कर सकते हैं, निलंबित कर सकते हैं, और जैसे ही सुप्रीम कोर्ट का फैसला आएगा या जांच पूरी हो जाएगी तो फिर आपका आगे फैसला होगा कि आपको हटाना है कि नहीं हटाना है। प्रेसिडेंट अपनी मर्जी से नहीं हटा सकते। यूपीएससी, भाई आप समझो ना, प्रेसिडेंट अगर मैं कहता हूं ना तो प्रेसिडेंट का मतलब सरकार। क्या आप चाहोगे कि सरकार हटा दे यूपीएससी के किसी अध्यक्ष या सदस्य को? अगर सरकार हटाने लगी तो फिर आप भूल जाओ कि यहां ईमानदारी से नियुक्तियां होंगी।
ठीक है, सरकार जो है इस मामले में पूरे हाथ बंधे हुए हैं, सरकार कुछ नहीं कर सकती, सरकार न तो उनको हटवा सकती है न कुछ करवा सकती है। तो सब संविधान बनाने वाले लोग बड़े समझदार थे, उन्हें पता था कि कहां कहां प्रॉब्लम हो सकती है, इसीलिए इस आयोग को निष्पक्ष बनाने के लिए उन्होंने संविधान में ही लिख दिया कि ये सुप्रीम कोर्ट तय करेगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट भी स्वतंत्र है, सुप्रीम कोर्ट का सरकार कुछ बिगाड़ नहीं सकती, तो सरकार इनका भी कुछ नहीं बिगाड़ सकेगी। ठीक है, अब इसके बारे में जो अगला आगे प्रावधान है, जैसे यूपीएससी की शक्तियां, यूपीएससी के कार्य या यूपीएससी में क्या कमियां हैं, कैसे इसको और बेहतर बनाया जा सकता है, अगले session में बात करेंगे। तब तक के लिए आप लोग session को लाइक करना ना भूलें। ठीक है, अगर आप session को देख रहे हैं तो आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि जाते जाते प्लीज session को लाइक करिए। बहुत बहुत मेहनत लगती है आपके लिए कंटेंट ला के आपको समझाना, एक एक बात क्लियर करने में, तो प्लीज थोड़ा सा अप्रिशिएट करिए, लाइक करिए। और जो लोग फालतू की बकवास करते हैं कमेंट बॉक्स में, कई बार मैंने आपसे कहा है कि ये आपको तय करना है कि आप यहाँ किस लिए आए हो, आप यहाँ पढ़ने आए हो कि उनकी बातें सुनने आए हो। अगर आप पढ़ने आए हो तब तो फिर आपको पूरा ध्यान यहाँ देना है, और यदि आप, ठीक है, यदि आप यहाँ पर टाइम स्पेंड करना चाहते हो या टाइम पास करना चाहते हो तो फिर आप उनकी बातों में आ सकते हो। उनका काम है वो कर रहे हैं, तुम अपना काम करो ना यार। अगर वो जिस काम के लिए आए हैं उसमें सफल हो गए तो फिर हमारा कोई मतलब ही नहीं है फिर पढ़ने का, फिर क्या डेडिकेशन, किस तरह का कमिटमेंट है आपका। ठीक है, तो लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। ये नंबर मैं आपको दे रहा हूं, अगर आप किसी भी तरह की प्रॉब्लम में हैं, बात करना चाहते हैं अपनी प्रिपरेशन को लेकर, तो seven eight two five eight six zero two six three पर कॉल करो और प्रिपरेशन को लेके, Subscription को लेकर, ऑफर्स को लेकर, लोन को लेकर जो हेल्प चाहिए सब मिलेगी आपको। इस नंबर को आप भी यूज कर सकते हो और अगर आपका कोई जानने पहचानने में Subscription लेना चाहे तो आप उसको ये नंबर और ये कोड दोनों रेफर कर सकते हो। आप उससे कहिएगा कि इस नंबर पर कॉल कर लो और ये कोड अप्लाई कर दो, C K L I V E, okay. तो ये आपके सारी समस्याओं का समाधान है। ठीक है, फिर मिलेंगे अगले session में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you guys, thanks for watching. हाँ, और रात को 10 बजे तो आप आ ही रहे हो ना, बहुत सारे बच्चे हैं जो रात को 10 बजे session अटेंड कर रहे हैं और बहुत सारे हैं जो नहीं कर रहे हैं। मैं उन लोगों से कहूंगा कि जो session 10 बजे अटेंड नहीं कर रहे हैं वो रात को 10 बजे मेरी क्लास को, जियोग्राफी वाली क्लास को जरूर अटेंड करें।
जो बच्चे एनसीईआरटी पढ़ना चाहते हैं एकदम, ठीक है, बेसिक से फाउंडेशन 2023, 24, 25 के लिए, वो रात को 10 बजे वाली क्लास जो अनअकैडमी की स्पेशल क्लास होती है और एप्लीकेशन पर होती है, फ्री है। आपको अगर ऐसा लग रहा हो कि वो सिर्फ पेड है या पैसे देने वालों के लिए, तो नहीं, हर एक के लिए फ्री है। आप में से कोई भी उस क्लास को देख सकता है, ठीक है। तो फिर मिलेंगे रात को 10 बजे अनअकैडमी की एप्लीकेशन पर स्पेशल क्लास में। तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, जय हिंद, लेट्स क्रैक इट।